प्रणाम स्वामी जी। आज का पहला प्रश्न, सदा से धर्म और विज्ञान परस्पर दुश्मन रहे हैं, लेकिन सदगुरु Osho आध्यात्मिक अनुभूति संपन्न व्यक्ति हैं और वैज्ञानिक सोच विचार वाले भी, यह कैसे संभव हुआ?
प्रणाम। वास्तव में चमत्कार जैसा लगता है, वैज्ञानिक चिंतन मनन और आध्यात्मिक अनुभूति संपन्न। सबसे पहले ये समझ लें कि धर्म और विज्ञान की दुश्मनी कैसे खड़ी हुई, फिर ये समझना बहुत आसान हो जाएगा कि Osho के आते आते तक यह समन्वय कैसे स्थापित हुआ। तो हम चलते हैं थोड़े 300-400 साल पहले, जब विज्ञान की शुरुआत हो रही थी। समझो गैलीलियो, जिनको हम फादर ऑफ the science कहते हैं, उन्होंने कुछ खोजबीन की, दूरबीन बनाए, दूर ग्रह नक्षत्रों को देखा। उनकी खोजबीन से जो पता चला उससे साबित हुआ कि बाइबल में जो लिखा है वह गलत है। अब वहां से दुश्मनी शुरू होती है। संयोग की बात, वो वहीं इटली के रहने वाले थे, वेटिकन में पोप का साम्राज्य था और उस समय धर्म की सत्ता करीब करीब पूरे पश्चिमी मुल्कों में पोप का साम्राज्य था, आप ऐसा समझ लें। सब लोग कट्टरपंथी धर्म के अनुयायी थे, अंधविश्वासी थे। अब गैलीलियो की खोज कह रही है कि पृथ्वी सूरज का चक्कर लगाती है, वो बाइबल में लिखा है कि सूरज पृथ्वी का चक्कर लगाता है। पोप इस बात को कैसे माने? सवाल ये उठता है कि अगर बाइबल की एक भी बात गलत हो गई, ईसा मसीह की एक बात भी गलत हो गई, फिर अन्य सारी बातों पर संदेह पैदा हो जाएगा। अगर धरती और पृथ्वी के बारे में और सूरज के बारे में भी उनको नहीं पता था तो फिर वो ईश्वर के पुत्र हैं, ये दावा ये भी संदेहास्पद हो जाएगा। फिर तो हर बात पर संदेह पैदा हो जाएगा। पोप नहीं चाहता कि धर्म ग्रंथ में से एक वचन भी काटा जाए, संशोधित किया जाए। ये तो परमात्मा की वाणी है, इसमें कैसे सुधार हो सकता है? ये तो सही है, ये आदमी गलत है, इसको मिटाओ। भांति भांति से परेशान किया गया वैज्ञानिकों को। आपको जानकर आश्चर्य होगा, गैलीलियो के जो अन्य साथी वैज्ञानिक थे उनको जिंदा जलाया गया चौराहे पे। लाखों लोगों की भीड़ देखने को इकट्ठी हुई कि जो भी बाइबल के खिलाफ खोजबीन करेगा उसको जिंदा जलाया जाएगा। और बेचारा गैलीलियो वो एक बात कह रहा था जो हमारे कॉमन सेंस के विपरीत जाती है। हमारा कॉमन सेंस कहता है कि अगर एक कम वजन की चीज़ और ज़्यादा वजन की चीज़ ऊपर से गिराई जाएंगी तो वजनदार चीज़ पहले ज़मीन पर आएगी, हल्की चीज़ बाद में आएगी। कभी किसी ने प्रयोग नहीं किया था, गैलीलियो ने प्रयोग करके देखा ऐसा नहीं है, और उसने गणितीय रूप से सिद्ध कर दिया कि ऐसा नहीं हो सकता, दोनों एक साथ ही आएंगे। इस पे बड़ा हंगामा खड़ा हुआ। यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर था, और पोप ने उसको ले लिया कि बाइबल के अगेंस्ट है, धर्म ग्रंथ के खिलाफ है। उसने कहा मैं प्रयोग करके बता दे रहा हूँ। संयोग की बात, इटली में पीसा की तिरछी मीनार है, उस तिरछी मीनार पे वो ले गया एक छोटा वजन, समझो एक किलो का पत्थर और एक दस किलो का पत्थर। यूनिवर्सिटी के सारे प्रोफेसर्स, स्टूडेंट्स इकट्ठे हैं, पोप के डिसाइपल्स सब इकट्ठे हैं, नागरिक इकट्ठे हैं, लाखों की भीड़ लगी है देखने के लिए क्या होता है, गैलीलियो सही है कि नहीं। उसने उतने ऊपर से जाके वो दोनों पत्थर एक साथ छोड़े और वो एक साथ नीचे गिरे। पोप ने कहा इस आदमी को पकड़ो, ये बदमाश है, इसको गिरफ्तार कर लो, जरूर इसके पास भूत प्रेत हैं, ये कुछ काला जादू कर रहा है, ये कैसे हो सकता है, वजनदार चीज पहले गिरेगी, हल्की चीज बाद में गिरेगी। उसको गिरफ्तार कर लिया गया, यूनिवर्सिटी से उसको निकाला, निकाल दिया नौकरी से कि झूठ फरेब करता है। आजीवन कारावास दिया गया। अब कारावास में ही मृत्यु होगी। जिन लोगों ने साइंस की आधारशिलाएं रखी उनको बुरी तरह से प्रताड़ित किया गया, क्योंकि पग पग पर उनकी बात पश्चिम के धर्म से मैच नहीं कर रही थी। यहाँ मैं धर्म शब्द का उपयोग करूं, याद रखना, मुख्य रूप से हम बाइबल की बात कर रहे हैं, ईसाई धर्म की बात कर रहे हैं, उससे कहीं कोई मैचिंग नहीं थी। ईसाई धर्म के सारे सिद्धांत चमत्कारों पर, झूठी कहानियों पर, तथ्यहीन बातों पर आधारित हैं, जो कभी हुई ही नहीं है, कहानियां हैं बस, कपोल कल्पनाएं। तो निश्चित रूप से जब वैज्ञानिकों ने यथार्थ की खोज शुरू की तो कपोल कल्पनाएं तो कटने लगी। फिर पग पग पर ऐसा हुआ, समझो कि एक वैज्ञानिक ने भाप की शक्ति देखी और भाप की शक्ति से इंजन बना दिया रेलगाड़ी की, उसने ईजाद की। लंदन में जब पहली बार रेलगाड़ी चली तो जानते हैं कितना हंगामा हुआ था। आज सुनकर अपने को हंसी आती है, चुटकुला जैसा लगता है, हद हो गई, ऐसे पागल लोग थे। पादरी ने ऐलान कर दिया कि रेलगाड़ी जो है ये शैतान की बनाई हुई है, क्योंकि बाइबल में तो ऐसा कहीं नहीं लिखा कि परमात्मा ने तो रेलगाड़ी नहीं बनाई, वो तो छह दिन का वर्णन है, छह दिन में क्या क्या बनाया, तो रेलगाड़ी का तो कहीं नाम ही नहीं है, तो किसने बनाई फिर? ये शैतानी चाल है और इसमें जो बैठेगा वो सीधा नरक जाएगा। लोगों को नरक भेजने के लिए है। कोई रेलगाड़ी में बैठने तैयार नहीं, कोई टिकट नहीं रखी गई थी, मुफ्त में बिठा रहे थे, कोई नहीं आया। अंत में तय किया गया कि जेल में जो कैदी बंद हैं, जिनको कि फांसी की सजा देनी है, अगर वो चलेगा नरक तो चलेगा, कोई बात नहीं, अपन तो वैसे ही भेजने वाले हैं उनको।
कैदियों को हथकड़ियाँ बाँध के, पैर, पैर, पैरों में बेड़ियाँ बाँध के जबरदस्ती लाए पुलिस वाले, उनको ठूस ठूस के घुसाया गया। वो भागने की कोशिश कर रहे हैं कि नरक चले जाएँगे। उनको बाँध दिया गया भीतर कि भाग ना सकें। पहली रेलगाड़ी इस प्रकार चली। उसके आगे एक आदमी चर्च की तरफ से लालटेन लिए चल रहा था और वो घोषणा करता जा रहा है। अब बताओ, पैदल आदमी चल रहा है, रेलगाड़ी इतनी तेज चल सकती, मगर एक आदमी आगे पैदल चल रहा है। वो घोषणा करता जा रहा है, भाइयों भागो यहाँ से, बचो, ये गाड़ी नरक जा रही है, कोई सामने मत आना। लालटेन लिए सबको सावधान करते चला जा रहा है और पटरी के दोनों तरफ लाखों की भीड़ है, हंगामा मचा हुआ, मेला जैसा लगा हुआ है कि अब ये लोग गए नरक। सबको बड़ी दया आ रही है उन कैदियों पे, बेचारों पे, इनको नरक भेजा जा रहा है, गाड़ी सीधी नरक जाएगी। पादरी ने घोषणा कर दी कि ये रुकेगी कहीं नहीं, सीधी नरक जाएगी। लेकिन वो गाड़ी बारह किलोमीटर चलकर रुक गई। उस समय कुल बारह किलोमीटर की ही पटरी बिछाई गई थी। धीरे धीरे लोगों को समझ में आना शुरू हुआ कि वैज्ञानिक जो कर रहे हैं ये तो ठीक कर रहे हैं, एक उपयोगी वाहन बन गया। आज जरा सोचो, वो पहले पहले वाहन है, उसके बाद आज हम कितनी दूर तक आ चुके हैं। लेकिन अगर वो शुरुआत ही ना होती तो आज जो क्लाइमेक्स आया विज्ञान का, ये कैसे पैदा हो सकता था? हो ही नहीं सकता था। लेकिन धर्म ने पूरी कोशिश की अड़ंगा लगाने की कि ये ना हो पाए। आप सबने सुना होगा राइट ब्रदर्स का नाम, जिन्होंने हवाई जहाज बनाई। साइकिल की उनकी दुकान थी, पंचर सुधारने का काम करते थे। उन दोनों को सूझा कि जब पंछी उड़ सकते तो हम क्यों नहीं उड़ सकते। उनके पिताजी जो थे वो ईसाई मिशनरी थे। वो सख्त नाराज कि तो ईश्वर की मर्जी के खिलाफ है। अगर ईश्वर को बनाना था आदमी को उड़ने वाला तो आदमी को पंख दे देता, उसने नहीं दिया, इसका मतलब ईश्वर नहीं चाहता, इसलिए तुम जो कर रहे हो वो पाप है, अपराध है, तुम नरक के भागीदार बनोगे, भयंकर पाप हो जाएगा, ईश्वर की मर्जी के खिलाफ तुम कुछ कर रहे हो। वो दोनों भाई चोरे छिपे उनके दुकान के नीचे एक अंडरग्राउंड तलघरा था, वहाँ पे वो अपनी हवाई जहाज का निर्माण करते थे, किसी को पता ना चले। इतनी उनकी बदनामी हो गई कि लोग कुछ पाप का काम करने जा रहे हैं। उनने बना भी ली हवाई जहाज छोटी सी, प्रदर्शन के लिए, कोई देखने ही ना आए। अखबार वालों को बुलाया, उन लोगों ने उनके कार्टून छापे।
हद हो गई, नो रिस्पांस। और ये बहुत पुरानी बात नहीं है, अभी कुल सवा सौ साल हुए हैं अमेरिका में। कोई देखने को भी राजी नहीं, हास्यास्पद चीज, क्या बनाया इन्होंने। यहाँ से वहाँ गए, थोड़ी नेचुरली छोटी सी तो बनाई थी, दो चार सौ फुट जा, दूर जाकर उतर गए। इसका करेंगे क्या, व्हाट इज द यूज. किसी मखौल उड़ाया गया। किसी ने उनको सलाह दी कि फ्रांस में एक विज्ञान की प्रदर्शनी होने वाली है, आप लोग वहाँ चले जाएँ, शायद वहाँ आपको कोई इज्जत मिले इस आविष्कार की। वो लोग फ्रांस लेके आए उस विज्ञान के मेले में। वहाँ कोई रिटायर्ड मिलिट्री जनरल देखने आया था, उसको लगा कि ये चीज़ ठीक है, हम दुश्मन के ऊपर जाकर ऊपर से बम पटकेंगे। उसने जाके वहाँ के जो शासन करने वाले थे उनको जाके सलाह दी कि इन लोगों को कुछ पैसे दे के इनका खरीद लें, ये ये तो गरीब है, इन्होंने तो छोटा सा बनाया है, आप सहयोग दीजिए फिर अपन बड़े पैमाने पे बनाएँगे और अपनी सेना हमेशा विजयी होगी, क्योंकि लोग जमीन पर रहेंगे, अपन ऊपर से जाके बम पटकेंगे, अपने को उनकी गोली कभी नहीं लगेगी। तो आप देख रहे हैं किस प्रकार एक एक चीज पर वैज्ञानिकों को रोका गया, प्रताड़ित किया गया। बड़ी मुश्किल से जाके विज्ञान की जड़ें थोड़ी थोड़ी जमनी शुरू हुई, लेकिन भांति भांति के कष्टों से उनको गुजरना पड़ा। अब मुश्किल क्या है, क्यों धार्मिक लोग नाराज हैं? क्योंकि वो कह रहे थे कि नियंता जो है वो ईश्वर है, वह सब कुछ कंट्रोल कर रहा है, उसने बनाया। और ये नालायक चार्ल्स डार्विन, इसने विकासवाद की थ्योरी रख दी है। कह रहा किसी ने बनाया बनाया नहीं है, धीरे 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 करोड़ों साल में सब बना है। और उसने हजारों प्रमाण रख दिए लाके। ईसाई मानते हैं कि ईसा मसीह से चार हजार साल पहले सृष्टि का निर्माण ईश्वर ने किया था, मतलब आज से करीब छह हजार साल पहले, इकसठ सौ साल पहले। चार्ल्स डार्विन में जमीन में से खोद खोद के जगह जगह से जानवरों के अस्थि पंजर ढूंढ लिए जो लाखों करोड़ों साल पुराने थे। ये तो सरासर बगावत हो गई। इसका मतलब बाइबल में जो लिखा वो गलत है। बाइबल तो कह रही थी कि छह दिन में भगवान ने सारी सृष्टि बना दी और सातवें दिन उसने रेस्ट किया, इसलिए वो संडे है, छुट्टी का दिन है। भगवान ने भी छुट्टी मनाई थी। और ये चार्ल्स डार्विन कह रहे हैं ऐसा बना बनाया कभी नहीं था, धीरे धीरे चीजें विकसित होती गई हैं। विकासवाद की थ्योरी, थ्योरी ऑफ इवोल्यूशन।
सब मानते थे कि इंसान को भगवान ने अपनी शक्ल सूरत में बनाया, हम उसकी संतान हैं। डार्विन ने कहा तुम बंदरों की औलाद हो, लंगूर और चिंपैंजी के वंशज हो, कोई भगवान भगवान ने नहीं बनाया है। हर चीज इतनी क्रांतिकारी और आग नहीं लग रही थी, लेकिन वैज्ञानिकों के पास सब चीज के प्रमाण थे। कोई भी बुद्धिमान आदमी उनसे राजी हो जाएगा। धर्माधिकारियों के पास कोई भी प्रमाण नहीं था इसका कि चार हजार साल पहले दुनिया बनी, ईश्वर ने बनाई। ये तो सब कोरी बातचीत थी, काल्पनिक कहानी थी, इसमें तो कोई भी तथ्य नहीं था, किसी भी बात ही प्रूव नहीं कर सकते थे। धर्म कहता है विश्वास करो, और ये वैज्ञानिक कह रहे थे विश्वास की कोई जरूरत नहीं, तुम संदेह करो, हम तुम्हारे संदेह का उत्तर देंगे, उसका जस्टिफिकेशन बताएँगे, पीछे कार्य कारण का सिद्धांत बताएँगे। अब ये न्यूटन कह रहा है कि गति के नियम हैं और मैथमेटिक्स उसकी, गणित है पूरा, इस नियम से चीजें हो रही हैं। ये लोग कह रहे थे कि ईश्वर संचालन कर रहा है, तो ईश्वर की कोई जरूरत ही नहीं बसती। अगर नियम से चीजें चल रही हैं तो नियंता की कोई आवश्यकता ही नहीं है। नो कंट्रोल, नो कंट्रोलर, चीजें नियम से हो रही हैं। पोप को लगा ये तो बड़ा खतरा है, ये तो एक प्रकार से ईश्वर को ही इनकार कर रहे हैं। आपने सुना होगा लाप्लास का नाम, हाई स्कूल में पढ़ा होगा वैज्ञानिकों का। नेपोलियन का फ्रेंड था वो, उसने सृष्टि के ऊपर किताब लिखी, अद्भुत किताब लिखी। नेपोलियन को उसने गिफ्ट दी। नेपोलियन भी उससे बहुत प्रभावित था, उसको बहुत बुद्धिमान मानता था। नेपोलियन ने हफ्ते भर में पूरी किताब पढ़ ली और फिर उसको बुलाया और कहा कि मैं हैरान हूं, ये सृष्टि की किताब है, ब्रह्मांड की रचना के ऊपर, इसमें ईश्वर का तो कहीं नाम ही नहीं आया। ये कैसी किताब सृष्टि के ऊपर, सृष्टा का वर्णन ही नहीं कहीं। लाप्लास ने कहा कि महोदय, गणित पर्याप्त है, मैंने जो सिद्ध किया है कहीं उसमें आपको कोई भूल चूक नजर आई क्या? इसमें भगवान की कहां जरूरत है? हमने सब प्रकार नियमों के तहत सिद्ध कर दिया कि सृष्टि कैसे हुई। अगर इसमें कोई भूल चूक हो तो बताइए, मैं गणित सुधार लूंगा। ईश्वर की तो कोई आवश्यकता ही नहीं बैठती इसमें।
फिर आए कार्ल मार्क्स, उन्होंने कहा धर्म अफीम का नशा है, और उन्होंने वैज्ञानिक चिंतन मनन के अनुसार बताया कि दुनिया में जो वर्ग भेद है, गरीब अमीर की डिफरेंसेस हैं, वो अर्थव्यवस्था खराब है, इसलिए अगर साम्यवाद और समाजवाद आ जाए तो सब लोग सुखी हो सकेंगे। धर्मगुरु कह रहे थे कि तो ईश्वर की मर्जी से गरीब और अमीर होते हैं। मार्क्स ने कहा कि ये धनी लोगों का और धर्मगुरुओं का मिला जुला षड्यंत्र है, ये धर्मगुरु सपोर्ट कर रहे हैं ताकि गरीब आदमी विद्रोह ना करें, बगावत ना करें, क्रांति ना करें, कहीं ये ना कहने लगे कि अमीर हमारा शोषण कर रहे हैं, एक्सप्लॉइट कर रहे हैं। मार्क्स के अनुसार धर्म के जो सिद्धांत हैं कि ईश्वर की मर्जी से कोई गरीब अमीर है, यह केवल एक सांत्वना के लिए है कि गरीब सांत्वना में रहें, संतुष्ट रहें कि क्या करो, ईश्वर ने तुम्हें गरीब बनाया, गरीब रहो, कहीं बगावत नहीं कर देना, नहीं तो अमीर आदमी खतरे में पड़ जाएँगे। तो अमीर को बचाने के लिए धर्मगुरुओं ने ये सिद्धांत रचे हैं ताकि गरीब संतुष्ट रहें, उनको जस्टिफिकेशन दे दिया इसमें कुछ कर नहीं सकते तो भगवान की मर्जी है। आधी दुनिया कार्ल मार्क्स से प्रभावित हो गई। धर्म की जड़ें धीरे धीरे उखड़ने लगी। तो प्यारे मित्रों, धर्म की दुश्मनी बिल्कुल स्टार्टिंग से हो गई, करीब समझो 400 साल पहले से। फिर बर्ट्रेंड रसेल जैसा आदमी आया, नोबेल प्राइज विनर, और उसने किताब लिखी why I am not a Christian, मैं ईसाई क्यों नहीं हूं। और उसने जो तर्क दिए हैं, वो तो महान दार्शनिक और महान गणितज्ञ था, उसके तर्कों को कोई काट ही नहीं सकता, अकाट्य तर्क। और उसने सारे तर्क दिए कि मैंने ईसाई धर्म क्यों छोड़ दिया। ये बातें हैं। कोई भी बुद्धिमान आदमी बर्ट्रेंड रसेल से राजी होगा, बाइबल से राजी नहीं होगा। धीरे धीरे बुद्धिमान और बुद्धू दो वर्ग विभाजित होने लगे, धार्मिक अधार्मिक। धार्मिक केवल वही बचे जिनका आईक्यू लेवल थोड़ा कम था, जो मूर्तापूर्ण बचकानी बातों पर भरोसा कर सकें। भयभीत लोग जिन्हें कोई सहारा चाहिए। जो लोग थोड़े साहसी थे, हिम्मतवर थे, बुद्धिमान थे, तर्कयुक्त थे, वो धीरे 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 खिसकने लगे। और फिर आया फ्रेडरिक नीत्शे, जिसने सारे तर्कों के बाद घोषणा कर दी, ईश्वर मर गया है और मनुष्य अब स्वतंत्र है।
God is dead and now man is free. ये क्लाइमैक्स आ गया। तार्किक सोच विचार का, वैज्ञानिक चिंतन मनन का, प्रयोग के द्वारा चीजों को सिद्ध करने का, कार्य कारण खोजने का, कॉज एंड इफेक्ट। धर्म कॉज एंड इफेक्ट की बात नहीं करता था। वो कहता भगवान की मर्जी हुई, एक दिन उसने सृष्टि बना दी। उनसे पूछो भाई क्यों बना दी, इसके पहले क्या कर रहे थे और पहले क्यों नहीं बना दी? नहीं, कोई कार्य कारण नहीं, बस मूड आ गया बना दी। वैज्ञानिकों ने हर चीज का जस्टिफिकेशन दिया, कार्य कारण बताया कि कोई कारण होता है, उसके वजह से कारण, उसका कार्य, उसका परिणाम आता है। हम पानी को गर्म करते हैं तो भाप बनती है, भगवान की मर्जी से नहीं बन जाती। नहीं करेंगे गर्म तो नहीं बनेगी, भगवान कुछ नहीं कर सकता। धीरे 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 नियंता की कोई आवश्यकता नहीं बची। जैसे जैसे नियम समझ में आ गया, नियम अपने आप में पर्याप्त है, इनफ है। धरती घूम रही है सूरज के चारों तरफ, एक नियम है, ग्रेविटेशनल फोर्स काम कर रहा है, उससे वो बंधी हुई है एक अदृश्य धागे की तरह। इसमें कोई भगवान को परेशान होने की जरूरत नहीं कि बैठ के धरती को घुमाते रहे। तो धर्म के लिए बड़ा खतरा पैदा हो गया, नियम प्रमुख हो गया, नियंता गायब हो गया, सब चीजों के कार्य कारण समझ में आ गए, कोई चीज क्यों हो रही है। समझो पहले किसी को कोढ़ की बीमारी हो जाती थी, लेप्रोसी, तो धर्मगुरु कहते थे वो पिछले जन्म के पापों का फल है, ये आदमी पापी है, इनको गाँव से बाहर निकाल दो। माइक्रोस्कोप बन गया, पता चल गया अरे तो छोटा सा कीटाणु है, टीबी के कीटाणु का भाईबंद। और जब पता चल गया कारण क्या है, तो फिर पांच दस साल में दवाइयां भी खोज ली गई और लेप्रोसी का इलाज होने लगा। अब कहां गए वो पाप की वाली सिद्धांत? उनको कारण नहीं पता था तो कुछ भी बकवास कर रहे थे वो, और हजारों साल से बकवास चल रही थी। जैसे जैसे कारण पकड़ में आने लगे, उससे बचने का उपाय भी होने लगा, वो पुरानी सारी धारणाएं खत्म हो गई। तो मैं आपसे कहना चाहता हूं, पिछले 400 साल में धर्म और विज्ञान की दुश्मनी कदम कदम पे होती चली गई। धर्म हमेशा विज्ञान की प्रगति के लिए बाधक तत्व साबित हुआ, लेकिन जो तथ्य है वो तथ्य है, जो सत्य है वो सत्य है, कहा जाता ना सत्य में विजयते है। तो इस सारे संघर्ष और विरोध के बावजूद भी आखिर सत्य जीता, विज्ञान ने धीरे धीरे जड़ें जमाई और धर्म की जड़ें क्रमशः उखड़ती चली गईं। तो ये दुश्मनी समझ में आ जाए, इसके बाद फिर आगे समझना आसान हो जाएगा कि Osho के समय आते आते कैसे वह समन्वय हो पाया है। चलिए अगला सवाल।
ऐतिहासिक रूप से देखें तो विज्ञान के 300 साल बाद मनोविज्ञान पैदा हुआ, वह कैसे धर्म का शत्रु बन गया?
जहाँ भी विज्ञान आएगा, कार्य कारण आएँगे, वहाँ धर्म से शत्रुता हो जाएगी, क्योंकि वो लोग चमत्कार पे भरोसा कर रहे थे। चमत्कार का मतलब है कि there is no cause and suddenly there is effect. जादू कर सकते हैं, चमत्कार हो सकता है। ईश्वर ने कहा कि सृष्टि हो जा और सृष्टि हो गई। मनोवैज्ञानिक आए, यह भी विज्ञान की ही एक शाखा हो गई। इनके पास हर चीज का जस्टिफिकेशन है। कोई आदमी मानसिक रोग से ग्रस्त हो गया है तो क्यों हुआ? उन्होंने खोजा कि हमारे चेतन के मन के नीचे एक अवचेतन मन है, और फिर इंडिविजुअल अवचेतन के नीचे और कलेक्टिव अनकॉन्शियस है, सामूहिक अचेतन है, वहाँ से चीजें आ रही हैं। किसी व्यक्ति के जीवन के व्यवहार को हम समझ सकते हैं उसके अवचेतन के द्वारा। उसका बचपन में पालन पोषण कैसे हुआ है, उसकी कंडीशनिंग कैसी हुई है, उसके कैसे संस्कार पड़ गए, उसकी कैसी धारणाएँ और पूर्वाग्रह बन गए, उनके अनुसार वह जिंदगी भर चलता रहेगा। और इन चीजों को समझ के हम परिवर्तन कर सकते हैं। तो मनोवैज्ञानिकों ने जो चीज खोजी कि हम मन का विश्लेषण करेंगे, साइको एनालिसिस, और उसके द्वारा हम व्यक्ति की तकलीफों को दूर कर सकते हैं। अब यहाँ से एक नई मुसीबत शुरू हुई। वो फिजिक्स केमिस्ट्री खोजने वाले वैज्ञानिकों ने ईश्वर को हटाया था, नियम को स्थापित किया था। ये जो मनोवैज्ञानिक आया और इसके चिकित्सा के द्वारा लोग ठीक होने लगे। अब यहाँ पे वो पोप, पादरी और मिशनरी के प्रोफेशन को ही खतरा पैदा हो गया, क्योंकि ये काम पादरियों का था कि लोग तकलीफ में होते तो उनके पास जाते थे सलाह लेने। सदा सदा से धर्मगुरु साधु महात्मा यह काम करते आए हैं कि लोग जब किसी मुसीबत में हो वे इनके पास जाएँ, इनका आशीर्वाद लें। ये उनके लिए कहेंगे हम आपके लिए ईश्वर के लिए प्रार्थना करते हैं, ईश्वर आपकी सुनेगा, आपकी तकलीफ दूर हो जाएगी। होती होती कभी नहीं थी, मगर टाइम पास, इंतजार करो जब ईश्वर की कृपा होगी। इन पादरी से नहीं हुआ तो चलो दूसरे चर्च के पादरी के पास चलते हैं, वो शायद अच्छी प्रार्थना करता हो। इनका टेलीफोन कनेक्शन ईश्वर से हो सकता बंद हो गया हो, दूसरे पादरी के पास हॉटलाइन हो, तुरंत संदेश भेज दे कि हे प्रभु मेरे इस शिष्य पर कृपा कर।
एक जाल बिछा हुआ था, लोग तकलीफ में होंगे, दुखी होंगे, परेशान होंगे, कोई भी, वो आएँगे धर्मगुरु के पास, वो सीधे प्रार्थना नहीं कर सकते, धर्मगुरु उनकी खातिर प्रार्थना करेगा थ्रू ए मीडियम, क्योंकि आपका तो ईश्वर से कोई नाता है ही नहीं। तो पादरी का पोप से है, पोप का जीसस क्राइस्ट से है, जीसस क्राइस्ट के पिताजी ईश्वर हैं, तो थ्रू प्रॉपर चैनल प्रार्थना जाएगी और फिर ये सब बीच के लोग आपका शोषण करेंगे। मनोवैज्ञानिक आए, उन्होंने कहा कि ये तो मन से संबंधित तकलीफें हैं और इनको समझकर, इनके प्रति जागृत होकर इनको ठीक किया जा सकता है, बदला जा सकता है, और लोग ठीक होने लगे। तो वो लोग जो पादरियों के पास आते थे अपने दुख दर्द कहने के लिए, वो साइकोलॉजिस्ट के पास जाने लगे। अब बड़ी मुसीबत हो गई। अब ये प्रोफेशनल जेलसी शुरू हुई। अभी तक ईश्वर से वो तो एक काल्पनिक चीज थी, छोड़ा भी जा सकता है, लेकिन अब ये रोजी रोटी का मामला है। अगर लोग चर्च आना बंद कर देंगे और साइकोथेरेपिस्ट के पास जाने लगेंगे, ईसाई धर्म का क्या होगा? बड़ी मुसीबत हो गई। मनोवैज्ञानिक कह रहा है हर चीज का उपचार जो कि फिजिकल चीजें नहीं हैं, उनका हम मनोविज्ञान के द्वारा कर सकते हैं। और बड़े मनोग्रंथ पैदा हो गए, बड़े बड़े ग्रंथ पैदा हो गए, वो ईसाई धर्म ग्रंथों से बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। फ्रायड ने कहा कि दमन की वजह से, सप्रेशन की वजह से मनोविकार पैदा हो रहे हैं, और उसने लोगों को ठीक करके दिखा दिया, प्रमाण सामने है। और इन धर्मों की शिक्षा की वजह से दमन पैदा हुआ था। ईसाई धर्म में काम दमन इतना ज्यादा है, इसका कोई हिसाब नहीं। काम को बिल्कुल पाप कहा गया है। पादरी कभी विवाह नहीं करता, पोप विवाह नहीं करते, उनका ईश्वर भी अविवाहित है। हमारे धर्म में तो राम जी के संग सीता मैया खड़ी हैं, कृष्ण के संग राधा मैया खड़ी हैं, और स्त्री की हमारे यहाँ इतनी इज्जत है कि हम राम सीता नहीं बल्कि सीता राम कहते हैं। स्त्री का नाम पहले आता है, राधे श्याम, गौरी शंकर। ईसाई धर्म में स्त्री का कोई स्थान नहीं है, देवी जैसी कोई चीज वहां होती ही नहीं। परमात्मा है, परमात्मा का पुत्र। कैसे हो गया पुत्र? ये चमत्कारी लोग हैं।
और कुंवारी मां से पैदा हुआ था। काफी शंकास्पद मामला है। कुंवारी मां से पैदा हुआ ईश्वर का पुत्र। जिन चीजों के पीछे कोई तर्क नहीं हो सकता, कोई तथ्य नहीं हो सकता, उन पे धर्म आधारित था। और मनोविज्ञान भी वैज्ञानिक चिंतन मनन वाला, वही कार्य कारण के सिद्धांत पे चलने वाला। अगर कोई विकार उत्पन्न हुआ है तो उसके पीछे क्या कारण है वो लोग बताने को तैयार हैं कि मन में कौन सी ग्रंथि, कौन सा कॉम्प्लेक्स और इसकी वजह। फ्रायड का कहना था 90% लोगों की मानसिक बीमारियां काम दमन की वजह से हैं। 90%। धीरे धीरे बातें साफ होने लगी। इसलिए मनोवैज्ञानिक की भी दुश्मनी धर्मों से हो गई। धर्मों ने पूरी कोशिश की मनोविज्ञान को खत्म किया जाए, बंद किया जाए, लेकिन हम भली भांति जानते हैं कि मनोविज्ञान सिर्फ सवा सौ साल पुराना है। सवा सौ साल में वह कितना विकसित हो गया, कहां से कहां तक बात पहुंच गई। भांति भांति की साइकोथेरेपी बन गई, मनोचिकित्साएं बन गई और बहुत इफेक्टिव, सामने परिणाम दिखाई देता है। इस प्रकार हम देखते हैं कि मनोविज्ञान भी धर्म के दुश्मनों की कैटेगरी में आ गया। चलिए नेक्स्ट।
ऐसा कहते हैं कि मनोविज्ञान का जन्म सम्मोहन से हुआ था। कृपया बताएँ कि उससे धर्म के का विरोध किस वजह से था।
ठीक बात आपने पूछी। फ्रायड स्वयं एक हिप्नोटिस्ट का शिष्य था, उसके सहायक के रूप में, असिस्टेंट के रूप में उसने कई सालों काम किया। धीरे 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 उसने मनोविश्लेषण वाली धारा पकड़ी। तो एक प्रकार से हम देखें, हिप्नोसिस की जो प्रक्रिया चल रही थी उसी की एक ब्रांच के रूप में साइकोलॉजी निकली। फ्रायड का आरंभिक कैरियर हिप्नोटिस्ट की तरह का है। धीरे धीरे एक नया विज्ञान विकसित हुआ और हिप्नोसिस की शुरुआत होती है मैस्मर से। उसके नाम पर ही पड़ गया मैस्मरिज्म। उसका कहना था कि एक जैवीय शक्ति है, उसको कह रहा था एनिमल मैग्नेटिज्म, उसका नाम एनिमल मैग्नेटिज्म। हर प्राणी में, हर मनुष्य में एक ऊर्जा है, एक शक्ति है, चुंबकीय शक्ति जैसी, और उसको हम बाहर से हील कर सकते हैं। अगर उसमें कहीं कुछ असंतुलन बन गया है तो बीमारी हो रही है, तो अगर हम उसको हील कर सकते हैं, कोई दूसरा व्यक्ति जिसके पास और भी स्ट्रांग मैग्नेटिक फील्ड है वो उसको प्रभावित कर सकता है, उसको बैलेंस कर सकता है और वो व्यक्ति ठीक हो जाएगा। तो मैस्मर ने कई प्रकार के संगीत बनाए और अपने हाथों से वह छूकर या दूर से हाथ फेर कर व्यक्ति को ठीक करता था और लाखों लोग ठीक हो गए।
यद्यपि उसका खूब विरोध हुआ, खासकर पोप के लिए यह बात बिल्कुल इनडाइजेस्टेबल थी, क्योंकि ये कह रहे थे कि हीलिंग की पावर केवल ईश्वर में है अथवा सेंट्स में है। आप लोग ये मत समझिएगा कि संत का पर्यायवाची सेंट है। अंग्रेजी में जब कहते हैं सेंट तो उसका मतलब होता है सैंक्शनड बाय द चर्च. हर कोई अपनी मर्जी से संत नहीं हो सकता। चर्च आधिकारिक रूप से जिसको प्रमाण पत्र देगा कि हाँ आप सेंट हो, सेंट का मतलब सैंक्शनड, उसका शॉर्ट फॉर्म है वो सेंट। तो उसमें चमत्कार का पावर है, केवल वही हीलिंग कर सकता है। और ये मेस्मर साधारण आदमी है, ये कह रहा है कि मैं छू के ठीक कर दूँगा, और ये दूसरों को सिखाने को तैयार है। तो भांति भांति से मेस्मर का विरोध हुआ, लेकिन मेस्मर की धारा खत्म नहीं हुई, वो आगे बढ़ती गई बढ़ती गई, सारे विरोधों के बावजूद भी। क्योंकि जो पादरी नहीं कर पा रहे थे, जो सेंट नहीं कर पा रहे थे, वो मेस्मर कर रहा था। फिर एमाइल कुए जैसा व्यक्ति पैदा हुआ, उसने कहा कि केवल सकारात्मक धारणा, अफर्मेशन के द्वारा बहुत से रोग ठीक हो सकते हैं। और कुएँ के पास तो भीड़ लग गई, दुनिया भर के क्रॉनिक मरीज इकट्ठे होने लगे। और वो कुछ नहीं कहता था, वो तो कोई जादू स्पर्श भी नहीं कर रहा था, वो कह रहा था तुम रिपीट करो अपने भीतर एक अफर्मेशन और तुम ठीक हो जाओगे। और लोग ठीक होने लगे, जो किसी अन्य इलाज से ठीक नहीं हो पा रहे थे वो लोग ठीक होने लगे। तो पोप पादरियों के लिए बड़ी घबराहट का विषय हो गया कि ये लोग तो एक प्रकार से दावा कर रहे हैं कि ईश्वर वाली शक्ति इनके पास है। तो मनोविज्ञान उसी से विकसित हुआ, और फिर मनोविज्ञान की जो नई नई शाखाएँ निकली, और तो मेस्मर की बात बीच में छोड़ी छूट गई थी, 150 साल तक उसकी इतनी बदनामी कर दी गई थी, अंडरग्राउंड करंट चलता रहा, लेकिन मनोवैज्ञानिक जब आए इसके बाद फिर से नए रूप में हिप्नोथेरेपी आ गई। और पिछले 30-40 साल में हिप्नोथेरेपी के नए नए रूप प्रकट हो गए। अब तो घर घर में ये बात पहुँच चुकी है, लॉ ऑफ अट्रैक्शन कौन नहीं जानता, द सीक्रेट मूवी जिसका हिंदी में भी अनुवाद हुआ है रहस्य, सारी दुनिया में फैल चुकी है कि तुम जैसा भाव करोगे, विचार करोगे, रिपीट करोगे, अपने संकल्प को दोहराओगे, वैसी घटनाएँ घटने लगेंगी। भगवान बुद्ध ने ढाई हजार साल पहले कहा था, थॉट्स टर्न इनटू थिंग्स, विचार ही वस्तुएँ बन जाते हैं। लॉ ऑफ अट्रैक्शन जो कि हिप्नोसिस की प्रक्रिया से आगे बढ़ के आया है, फिर हिप्नोथेरेपी और इसके इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट बन गए। अभी छोटी मोटी बात नहीं रही, कोई भी व्यक्ति आके 10-15 दिन की ट्रेनिंग ले ले वो हिप्नोटिस्ट बन जाता है।
तो पोप को तो आग लगेगी, वो तो 100-200 साल में किसी एक को सेंट घोषित करते थे जो चमत्कार कर सकता था, और ये तो अंतर्राष्ट्रीय संस्थाएँ खोल के बैठ गए और कोई भी आ जाए और ट्रेनिंग ले ले हफ्ता 10 दिन की, इतना पर्याप्त है, वो भी कर सकता है। चमत्कार की कोई बात ही नहीं है। अब देखना, चीजें कॉज एंड इफेक्ट पे आ गई। ये बता रहे हैं कॉज क्या है, अगर हम कोई विचार कोई भावना रिपीट करेंगे वो हमारे अवचेतन में चली जाएगी और उसके परिणाम आएँगे। ये लॉ ऑफ अट्रैक्शन है, ग्रेविटेशन की तरह, कोई चमत्कार नहीं है। तो हिप्नोसिस ने फिर एक नया रूप लिया 20वीं सदी के अंत में, 21वीं सदी के शुरुआत में। इसी से डेवलप हुई एनएलपी, न्यूरो लिंग्विस्टिक प्रोग्रामिंग। तो मनोविज्ञान और हिप्नोसिस, इन दोनों का जो मिलन था वो और आगे बढ़ गया। अब न्यूरो लिंग्विस्टिक प्रोग्रामिंग इतनी इफेक्टिव है जिसका कोई हिसाब नहीं। ये कोई जादू मंत्र तो नहीं है, ये क्लेम तो नहीं कर रहा कि हम कोई जादूगर हैं और चमत्कारी हैं। ये कह रहा है आपके भीतर कुछ शब्द, कुछ चित्र बैठ गए हैं, हम उनको चेंज कर सकते हैं। सिंपल सी बात है। एक 8-10 साल का बच्चा जो थोड़ा भाषा समझने लगा वो भी कर सकता है, और उसकी ट्रिकें खोज ली गई कैसे हो सकती है। देखिए, हमारी वो रोग भी काल्पनिक है और इसलिए इलाज भी काल्पनिक है। समझो एक आदमी को भय लगता है किसी विशेष सिचुएशन में, अब एनएलपी एक्सपर्ट उसको सलाह देता है कि तुम आँख बंद करके बैठ जाओ, रिलैक्स हो जाओ, वो भय वाली सिचुएशन को देखो, किसमें भय लगता है, उसको अच्छे से फील करो अपने मन ही मन कल्पना में। डरने की जरूरत नहीं, तुम ही कल्पना कर रहे हो, कोई रियल सिचुएशन नहीं है। एक ब्लैक बोर्ड है, उस पर तुम लिख दो भय, हो जाओ भयभीत, कितने भयभीत होते हो। फिर थोड़ी देर बाद उसने कहा एक डस्टर उठा के उस ब्लैक बोर्ड को धीरे धीरे साफ करो, उस भय को मिटा दो। अब फील करो कि भय मिट गया, ब्लैक बोर्ड साफ है। अब लिखो साहस, चाक उठाओ, नया वर्ड साहस, तुम्हारे भीतर साहस पैदा हो रहा है, भय समाप्त हो गया। आधा घंटे का सेशन, वो 3 या 4 सेशन लिए जाएँगे और वो आदमी एकदम बदल जाएगा। जरा जरा सी बात में जो कांप जाता था, भयभीत हो जाता था, डरपोक आदमी, अचानक बड़ा वीर और साहसी हो जाएगा। उसके अंदर ही कोई चीज बैठ गई थी, काल्पनिक, काल्पनिक ब्लैक बोर्ड पर ही उसको लिखवा के मिटवा दिया और काल्पनिक ब्लैक बोर्ड पर एक नई पॉजिटिव चीज लिखवा दी, एक नई कंडीशनिंग, और 2-4 सेशन में उसको रिपीट किया, उसकी जड़ें भीतर बैठ गई अवचेतन मन में।
तो मैस्मेरिज्म से साइकोलॉजी पैदा हुई, उसके एक ब्रांच की तरह। साइकोलॉजी से फिर से दोबारा हिप्नोसिस री एस्टेब्लिश्ड हुई। एक बार उसकी जड़ें उखड़ गई थी क्योंकि लोगों ने उसकी बहुत बदनामी फैलाई थी। फिर से हिप्नोसिस की बात आ गई क्योंकि जब हमारे भीतर अवचेतन मन है जो हिप्नोसिस से प्रभावित होता है, तो फिर क्यों ना उसको हिप्नोटाइज करके उसमें पॉजिटिव फीलिंग्स और विचार डाले जाएँ। हमारे भीतर जो दुर्भावनाएँ हैं, दुर्गुण हैं, दुर्विचार हैं, उनको हटाया जा सकता है और डाला जा सकता है। इसके बाद फिर एक नई चीज और आ गई और Osho ने उस पर बहुत जोर दिया, वह है सेल्फ हिप्नोसिस। दूसरा हिप्नोसिस कर रहा है, चलो उसमें थोड़ा खतरा हम मान सकते हैं कि वो हमको एक्सप्लॉइट कर सकता है, वो अपनी बातें हमारे भीतर डाल सकता है जो वो चाहता है। लेकिन सेल्फ हिप्नोसिस तो बिल्कुल ही आसान है। Osho ने कहा कि तुम खुद ही अपनी आवाज रिकॉर्ड कर लो टेप रिकॉर्डर में। अब तो टेप रिकॉर्डर का युग नहीं, मोबाइल का युग आ गया। तुम क्या सजेशन देना चाहते हो, एक मधुर संगीत के साथ मिला के उसको रिकॉर्ड कर लो, रात को सोते समय उसको सुनते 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 सो जाओ। अब तो कोई एक्सप्लॉइट नहीं कर सकता। आपने वही बातें उसमें डाली हैं जो आप चाहते हैं कि आपके जीवन में हो। रात को सुनते सुनते आप सो जाएँगे तो किसी हिप्नोटिक ट्रांस में ले जाने की जरूरत भी नहीं है, क्योंकि हिप्नोटिस्ट को तो आपको ट्रांस में ले जाने के लिए इंडक्शन करना पड़ता है, वो जरा टेक्निकल मामला हो गया। रात को हमारा चेतन मन थक जाता है, वो विश्राम करना चाह रहा है, और अवचेतन मन अब सक्रिय होगा, सपने देखेगा। जब हम एक विचार करते करते सुनते सुनते सो गए तो वह विचार वहाँ अवचेतन में प्रवेश कर गया। तो किसी हिप्नोटिस्ट की जरूरत नहीं है, कोई हिप्नोसिस इंडक्शन टेक्निक की जरूरत नहीं है, ये तो रोज रात को अपने आप हो ही रहा है। हम तंद्रा की अवस्था में जा रहे हैं। हिप्नोसिस का मतलब होता है इनवाइटेड स्लीप, आमंत्रित निद्रा। तो नेचुरल स्लीप तो रोज आ ही रही है, क्यों ना उसका उपयोग कर लो। तो बाकी के जो छोटी मोटी रिस्क थी हेट्रो हिप्नोसिस की, वो भी खत्म हो जाती है सेल्फ हिप्नोसिस से। कारण वही है, अगर लोग अपने आप को ठीक करने लगेंगे तो फिर चर्च कौन जाएगा, <laughs> उनका धंधा ही चौपट हो जाएगा, है ना। इसलिए दुश्मनी है। चलिए अगला सवाल।
धर्म चाहता है कि लोग स्वस्थ हों, सुखी हों, फिर धर्म की दुश्मनी भांति भांति के उपचार विधियों से क्यों हुई?
ये हमारी गलत धारणा है कि धर्म चाहता है कि लोग सुखी हों, स्वस्थ हों। कभी नहीं चाहते। वो लोग चाहते हैं कि सब लोग दुखी रहें, परेशान रहें, तकलीफों में रहें, तभी वो ईश्वर का सहारा मांगते हैं, भिक्षा मांगते हैं, चर्च आते हैं, पादरी का सहारा चाहिए। लोग भयभीत रहें, तकलीफ में रहें। सुखी आदमी चर्च नहीं जाता, वो क्लब जाता है, वो सिनेमा गृह जाता है, वो पिकनिक पे जाता है। जाके देख लो, सारे धार्मिक स्थलों में वृद्ध लोग, विशेषकर वृद्धाएँ, बीमार लोग, गरीब लोग, अशिक्षित लोग, आप इनकी भीड़ वहाँ पर पाओगे। एक समझदार, सुशिक्षित, धनवान व्यक्ति, स्वस्थ व्यक्ति क्यों जाएगा? तो ऊपर ऊपर से लगता है कि लोग जनता की सेवा कर रहे हैं, इनका भला चाहते हैं, कि हम देखें कहाँ चाहते हैं। जब कुएँ लोगों को ठीक कर रहा था, क्यों उसका विरोध किया? जब मैसमर लोगों को ठीक कर रहा था, क्यों विरोध किया? अन्य पैथियों को ले लो, जापान से रेकी शुरू हुई और करीब करीब पूरी दुनिया में छा गई। एक ऐसा समय आया, ये फिर से मैसमर वाली बात ही नए रूप में आ गई थी, नाम दूसरा हो गया, उनकी शब्दावली दूसरी है, उनके सिंबल्स दूसरे हैं, लेकिन वो कह रहे हैं हर कोई इसको सीखता है। हर व्यक्ति के भीतर एक वाइटल एनर्जी है, एक सार्वभौम शक्ति, हमारी प्राण शक्ति है, और उसके द्वारा हम दूसरे की हीलिंग भी कर सकते हैं, अपनी भी हीलिंग कर सकते हैं। धर्म को बड़ी तकलीफ होती है जब कोई लोग स्वनिर्भर होने लगे, इंडिपेंडेंट होने लगे। वो चाहते थे आप उनके गुलाम रहो। अगर आप अपनी हीलिंग कर लेते हो, आप अपने पड़ोसी की हीलिंग कर दोगे, अपने परिवार में कोई बीमार हुआ उसकी हीलिंग कर दोगे, धर्मगुरु का तो धंधा ही छिन गया। तो रेकी का विरोध हुआ। जर्मनी में होम्योपैथी खोजी गई थी और जितना विरोध हो सकता है पोप की तरफ से हुआ। भाई आपको क्या मतलब, अगर लोग ठीक हो रहे हैं होम्योपैथिक दवाई लेने से, आपको प्रॉब्लम क्या है इसमें? प्रॉब्लम ये है कि चर्च की भीड़ कम होती जा रही है कहीं भी कोई भी पैथी शुरू हुई, चाहे वो वैज्ञानिक हो चाहे वो अवैज्ञानिक हो, दोनों प्रकार की मैं कह रहा हूं। और अल्टरनेट पैथीज की आवश्यकता है क्योंकि आदमी अवैज्ञानिक है। मेरी बात समझना, मैं कभी भी किसी अल्टरनेट पैथी की आलोचना नहीं करता एलोपैथिक डॉक्टर होते हुए, क्योंकि लोगों की बीमारियां मानसिक हैं और वो इस प्रकार की मानसिक चिकित्सा से ठीक हो सकते हैं। उनको रियल मेडिसिन देने की जरूरत भी नहीं है, क्योंकि रियल मेडिसिन के साइड इफेक्ट भी होते हैं। मेडिकल कॉलेज में हम पढ़ते थे, जब कोई दवाई की रिसर्च होती है उसके साथ साथ प्लेसिबो से कंपैरिजन किया जाता है। समझो एक नई दवाई का आविष्कार हुआ तो किसी खास बीमारी के सौ मरीजों को दवाई दी गई और सौ मरीजों को प्लेसिबो दिया गया। प्लेसिबो यानी उनको झूठी दवाई दी गई, उनको नहीं पता, देने वाली नर्स को भी नहीं पता, देने वाले डॉक्टर को भी नहीं पता, ये सब गोपनीय रखा जाता है। केवल जो बीच ऊपर मैनेज कर रहा है इस रिसर्च प्रोजेक्ट को उसको पता है कि कौन-कौन मरीजों को रियल दवाई मिली, किस किस को झूठी दवाई दी है। और तब देखे जाते हैं उनके परिणाम क्या आए। समझो प्लेसिबो देने वाले में चालीस परसेंट लोग ठीक हो गए और जिनको रियल दवाई दी गई तो उसमें पचपन परसेंट ठीक हो गए। मगर याद रखना इसमें तीस परसेंट को साइड इफेक्ट भी हुए, नई बीमारियां भी खड़ी हो गई। तो इस दवाई को रिकॉग्नाइज किया जाता है कि ये दवाई ठीक है, प्लेसिबो से ज्यादा इफेक्टिव है। प्लेसिबो में चालीस परसेंट ठीक हुए तो इसमें पचपन परसेंट ठीक हुए, तो इसको फिर मान्यता मिल जाएगी कि यह ठीक दवा है। तो प्लेसिबो भी तो इफेक्टिव तो है ही, और उसका प्लस पॉइंट यह है कि कोई साइड इफेक्ट नहीं है। रियल मेडिसिन के तो फिर रियल साइड इफेक्ट भी होंगे और भयंकर भी होंगे। अभी थोड़ी दिन पहले मैंने पढ़ रहा था न्यूज़, अमेरिका में जो दवाई जेनटेक नाम की गोली बनाती है, रेनिटिडिन एसिडिटी की दवाई, उसके ऊपर दस हजार लोगों ने मुकदमा किया है कि रेनिटिडिन खा के उनको कैंसर हुआ है, और कोर्ट में साबित हो गया सारी डाटा, और उस कंपनी को इनकी भरपाई करनी पड़ी है। इन दस हजार लोगों को पूरा ट्रीटमेंट का पैसा दो, बीमार पड़े हैं उसकी भरपाई करो जो क्षतिपूर्ति होती है, और उसके अलावा एक्स्ट्रा देना होगा। और कंपनी ने मंजूर किया है कि हाँ, और उस दवाई को बंद किया गया, बैन कर दिया गया है।
तो दवाइयों के तो साइड इफेक्ट भी हैं। तो एक छोटी बीमारी ठीक हो गई, पेट की जलन, और बड़ी बीमारी पैदा हो गई, कैंसर। ठीक इसी प्रकार आज से करीब 10-12 साल पहले एक इंटरनेशनल कंपनी ने डायबिटीज की एक नई दवाई बनाई थी, बहुत महँगी बेची उसको, बहुत महँगी, एक रुपए की चीज हजार रुपए में, लेकिन थी वो इफेक्टिव, ब्लड शुगर लेवल उससे बहुत डाउन हुआ, पुरानी सब दवाइयों को उसने मात कर दिया। अगर तीन साल बाद उस कंपनी के एक रिटायर्ड कर्मचारी ने, उसकी कुछ दुश्मनी थी मैनेजमेंट से, उसने आके बाहर कोर्ट में बता दिया कि इस दवाई को खाने से कैंसर होता है, और यह बात काफी पहले से पता है, रिसर्च के दौरान ही पता चल गया था इससे कैंसर होगा। इस बात को छुपा लिया गया है, वो कागज दबा दिए गए हैं। खोजबीन की गई, पाया गया उसकी बात सही है, वो दबे हुए कागज बाहर निकल आए। उस कंपनी पे बड़ा केस हुआ, और तब जब दुनिया में लोगों को पता चला तब तो सत्तर अस्सी हजार लोग दावा किए उनका कैंसर इस दवाई की वजह से हुआ है। तो शुगर लेवल तो घटा दिया, कैंसर पैदा कर दिया। तो याद रखिएगा, जहाँ रियल मेडिसिन है वहाँ पे रियल साइड इफेक्ट होंगे, और कई बार ऐसे होंगे कि मूल बीमारी से भी ज्यादा बड़े। अल्टरनेट पैथीज चाहे रियल हो चाहे फॉल्स, कम से कम 40% लोगों को तो फायदा पहुंचाती हैं बिना किसी साइड इफेक्ट के। और लोग अगर लेने को तैयार हैं, उनको लाभ हो रहा है, तो आप रोकने वाले कौन होते हैं? और बहुत सी बीमारियाँ ऐसी हैं, साइकोसोमेटिक हैं, जिनमें रियल मेडिसिन देना ही नहीं चाहिए। मेरे जो प्रोफेसर थे स्किन डिपार्टमेंट के हेड, उन्होंने एक बड़ी जोरदार बात कही थी पहली क्लास जब उन्होंने ली, उन्होंने कहा कि हमारी जो स्पेशलिटी, इसका फायदा सुन लो पहले। इसका फायदा यह है कि हमारा मरीज ना तो कभी ठीक होता और ना मरता। स्किन डिसीज से कोई नहीं मरता और स्किन डिसीज कभी ठीक भी नहीं होती। तो ऑन गोइंग वो आता रहेगा, आपको फीस देता रहेगा, आप दवाई के नाम बदल बदल के अलग अलग ब्रांड नेम की दवाई देते रही, कभी ये कभी वो, मन बहलाने के लिए कुछ टेम्पररी फायदा हो जाएगा, वो संतुष्ट फिर आएगा, जाएगा कहाँ? हमारा परमानेंट मरीज एक बार जिसको स्किन प्रॉब्लम हो गई, वो मरेगा भी नहीं, ठीक भी नहीं होगा, और रात को कोई इमरजेंसी कॉल नहीं आएगा। अन्य डॉक्टरों को बेचारों को हमेशा मुसीबत रहती है, आधी रात को भागना पड़ेगा। स्किन में ऐसा कुछ नहीं है, वो खुजला रहे हैं, खुजलाते रहेंगे, कोई रात को थोड़ी बुलाएँगे, सुबह बुलाएँगे।
हम सबको पता है भ्रूण में बच्चा जब विकसित होने लगता है भ्रूण से, उसमें तीन लेयर्स होती हैं। उसमें एक ही लेयर है एक्टोडर्म, जिससे ब्रेन विकसित होता है और उसी से स्किन डेवलप होती है। तो भ्रूण की जो बुनियादी तीन लेयर्स हैं, उसमें एक सिंगल लेयर से ब्रेन और नर्वस सिस्टम डेवलप हुआ और उसी से स्किन डेवलप हुई है। तो जरूर इनमें कुछ तालमेल है। मन की बीमारियाँ त्वचा पर प्रकट हो जाती हैं, तो जैसे मन की बीमारियों को ठीक करना साइकेट्री की पहुँच के लगभग बाहर है, ठीक वैसे ही स्किन के प्रॉब्लम ठीक करना भी बाहर है। अगर दूसरी पैथी वाले क्लेम कर रहे हैं कि वो ठीक कर सकते हैं, तो व्यक्ति की स्वतंत्रता होनी चाहिए। इसमें धर्म कहाँ से बीच में आ जाता है? लेकिन धर्म वालों की मुसीबत समझो, बिल्कुल मंजूर नहीं करते। और जब एलोपैथी डेवलप हुई थी उस समय भी याद रखना, जैसे उन्होंने रेकी का विरोध किया, मेस्मर का विरोध किया, साइकोलॉजी का विरोध किया, होम्योपैथी का विरोध किया, एलोपैथी का भी भयंकर विरोध किया। आपको ले चलता हूँ कुछ सैकड़ों साल पहले, जब कुछ वैज्ञानिकों ने रात के अंधेरे में कब्रों से लाश निकालकर अपने घर में ले आए और उनका डिसेक्शन किया, पता लगाने के लिए कि मनुष्य के शरीर की रचना कैसी है। एनाटॉमी की खोज, फिजियोलॉजी की खोज वहाँ से हुई थी। और चूँकि कब्र से लाश निकालना गैर कानूनी था और धर्म की दृष्टि से पाप था, भयंकर पाप था, जब भी ये लोग पकड़ा गए इनको सबको फांसी की सजा मिली। एलोपैथी की बुनियाद रखने वाले साइंटिस्ट सब सजा पाए हैं। बिना एनाटॉमी को जाने तो कोई मेडिकल साइंस डेवलप हो ही नहीं सकती थी। शरीर के बारे में कुछ पता ही नहीं था और कॉमन सेंस से हम जो समझ रहे थे वैसा कुछ भी नहीं निकला। आज से साढ़े तीन सौ साल पहले तक समझा जाता था कि हमारी त्वचा जो है एक बैग की तरह है, उसके अंदर खून भरा हुआ है, कहीं भी आप पिन चुभाओ खून निकलने लगता है। जैसे एक बैग में पानी भरा है, हम कहीं भी पिन लगाएँगे पानी बहने लगेगा बाहर। साढ़े तीन सौ साल पहले पहली बार पता चला कि खून बहता है, भरा नहीं है, कंटिन्यूअस फ्लो है, कांस्टेंट ब्लड सर्कुलेशन हो रहा है। ये पता कैसे चला? जिन देशों में लाशों को जला दिया जाता था वहाँ तो पता लगाने का कोई उपाय ही नहीं था।
ईसाई धर्म में लाशों को गड़ाया जाता है, तो वही संभावना थी कि एनाटॉमी की खोज की जा सके। और जिन लोगों ने की, सोचो उन्होंने कितनी रिस्क उठाई, अपनी जान जोखिम में डाल के उन्होंने एक विज्ञान की बुनियाद आधारशिला रखी जिस पर मेडिकल साइंस का भवन खड़ा हुआ और उन सब लोगों को प्रताड़ित किया गया। धर्म ने कोई कसर नहीं रख छोड़ी है दुश्मनी लेने से, हर चीज से दुश्मनी है। हाँ, कालांतर में जब उन्होंने देखा कि हम तो हारते जा रहे हैं और ये पापी लोग जीतते जा रहे हैं, फिर वो आ जाते हैं कि मिशनरी अस्पताल खोल रहे हैं। ये वही लोग हैं जिन्होंने पूरी कोशिश की थी कि कभी साइंस डेवलप ही ना हो पाए, मेडिकल साइंस डेवलप ही ना हो पाए। लेकिन जब देखा उन्होंने कि अब चाल पलट गई, उनके फेवर में नहीं गई दुनिया, क्योंकि उनकी बात में कोई दम नहीं था। मेडिकल साइंस ने वो करके दिखा दिया जो कभी सोचा भी नहीं था। विशेषकर सर्जरी के क्षेत्र में कितने आगे बात चली गई। तो आप पूछ रही हैं कि धर्म भी चाहता है लोगों का कल्याण हो, सुखी हो और स्वस्थ हो। ये हमारी धारणा बिल्कुल गलत है। जब मदर टेरेसा को नोबेल प्राइज मिली थी, उन्होंने कहा था धन्यवाद कलकत्ता के लोगों का जो बच्चे पैदा करके सड़कों पर छोड़ जाते हैं, उन्हीं की वजह से हमारा आश्रम चलता है, अनाथालय चलता है, उन्हीं की वजह से हमको नोबेल प्राइज मिलती है, शांति पुरस्कार मिलता है। ये तो चाहते हैं कि दुनिया में अनाथ होते रहें। आप कैसे सोचती हैं लोग चाहते हैं कि अनाथ ना हो? फिर अनाथालय कैसे चलेगा? और अनाथालय नहीं चले तो सेवा कैसे करेंगे? और सेवा नहीं करेंगे तो स्वर्ग कैसे जाएँगे? मुझे याद आता है एक बार एक ईसाई मिशनरी Osho जब जबलपुर में रहते थे, उनसे बात कर रहे थे। वो कहने लगे हमारा धर्म सेवा सिखाता है, हम चाहते हैं दुनिया का कल्याण हो, सबका भला हो, सब सुखी समृद्ध होकर रहें। Osho ने कहा तुम सोच लो एक बार फिर से, अगर ऐसा हो गया तो फिर तुम करोगे क्या? क्योंकि अभी थोड़ी देर पहले तुमने बताया कि सेवा के द्वारा स्वर्ग मिलता है, सेवा धर्म है, सेवा पुण्य है, सेवा के बिना कोई स्वर्ग नहीं जा सकता। अगर सब लोग सुखी हो गए, समृद्ध हो गए, स्वस्थ हो गए, प्रसन्न जी रहे हैं, तुम सेवा करोगे किसकी?
किसी के पास जाओगे कि भाग यहाँ से, हम सब ठीक ठाक हैं, बिल्कुल मजे में, क्यों हमारे पीछे पड़े हो? वो ईसाई मिशनरी बड़ी चिंता में पड़ गया। उसने आँखें बंद कर ली, उदास हो गया। फिर उसने थोड़ी देर बाद आँख खोली, बोल नहीं नहीं आचार्य जी ऐसा मत कहिए, ऐसा मत कहिए कि सब सुखी संपन्न हो जाए, फिर हम करेंगे क्या? और फिर हमको नरक जाना पड़ेगा, स्वर्ग जाने का उपाय ही नहीं है, वो तो सेवा के द्वारा जा सकते थे। तो ऊपर ऊपर से ऐसा लगता है कि विश्व का कल्याण चाहते हैं, ये बिल्कुल नहीं चाहते। ये चाहते हैं लोग अनाथ हों। मदर टेरेसा कलकत्ता में आके क्यों बनाती है अनाथालय? अमेरिका में, फ्रांस में, स्वीडन में, वहाँ क्यों नहीं बनाती? गरीबों का शोषण किया जा सकता है क्योंकि उनकी सेवा की जा सकती है। अमीर आदमी समझदार है, वो अनाथ पैदा ही नहीं करता। इसके लिए बहुत ही मूढ़, इडियाटिक, कम बुद्धि का आदमी होना चाहिए। और यही मदर टेरेसा परिवार नियोजन के साधनों के सख्त खिलाफ, उसको भयंकर पाप कहती हैं वो। क्यों? क्योंकि अगर लोग परिवार नियोजन करवाने लगेंगे फिर अनाथ कैसे पैदा होंगे? तो स्वर्ग जाने की जो सीढ़ी है वो अनाथों के कंधों पर चढ़ चढ़ के स्वर्ग तक जा रही हैं, वो तो इनका सोपान ही गिर जाएगा। धीरे धीरे ये धोखे टूटे हैं। धर्म बातें बहुत अच्छी अच्छी करता है, लेकिन उसके कर्म बिल्कुल अलग हैं। इंटेंशन और एक्शन, ये बताते कुछ हैं कि हमारे इंटेंशन ये हैं, लेकिन इनके एक्शन से साबित होता है कि ये झूठ बोल रहे हैं, ये पाखंडी हैं, भीतर भीतर कुछ और बाहर बाहर कुछ और है। तो सब प्रकार की पैथियों का विरोध हुआ है और हमेशा ही जहाँ कहीं कोई कल्याण की बात आती है धर्म को सबसे ज्यादा अखरती है। चलिए नेक्स्ट।
Osho के Osho के पूर्व कौन सी घटनाएँ घटी जिससे धर्म और विज्ञान की दोस्ती के लिए भूमिका तैयार हुई?
दोस्ती की भूमिका तो नहीं है, परास्त होना दोस्ती नहीं होती। जब धर्म ने देखा कि हर प्रकार से हम हारते जा रहे हैं, विज्ञान की, मनोविज्ञान की सब प्रकार से प्रगति होती चली जा रही है, वो फैलते जा रहे हैं और बुद्धिमान आदमी उससे राजी होता जा रहा है और हम छूटते जा रहे हैं।
लोगों ने चर्च में आना बंद कर दिया, धर्म की पकड़ छूट गई, आधी दुनिया साम्यवादी हो गई। और जो कहलाने को अभी आस्तिक हैं वो भी एक्चुअल आस्तिक नहीं है। किसी भी आदमी को आप बाइबल और बर्ट्रेंड रसेल की किताब दे दो कि भाई दोनों को पढ़ के बताना, जरा सा भी समझदार आदमी होगा वो कहेगा मैं बर्ट्रेंड रसेल से राजी हूं, इसकी बात में दम है, वो जो कह रहा है उसको सिद्ध कर रहा है, हवाई बातें नहीं कर रहा है। धर्म ग्रंथ में लिखा है वो हवाई काल्पनिक बातें हैं, कोई किसी चीज का प्रमाण नहीं, किसी चीज को सिद्ध नहीं कर सकते, इसलिए मान्यता पर जोर है। तो पहली बात आपको कह दूं, दोस्ती का हाथ उनकी तरफ से नहीं आया है, वो हार गए हैं, बुरी तरह से परास्त हो गए हैं। अब उतना स्पष्ट रूप से विरोध नहीं कर पाते। अभी कुछ ही सालों पहले की बात है, पश्चिमी मुल्कों में योगाभ्यास प्रचलित हो गया था, क्योंकि लोगों को समझ में आ गई तो स्वास्थ्यदायी है, शरीर को फ्लेक्सिबल बनाता है, इम्यूनिटी बढ़ाता है। पोप को खबर मिली, ऑफिशियल लेटर गया है प्रत्येक चर्च को कि चर्च के अंदर योगाभ्यास नहीं करवाया जा सकता, ये बाइबल के विरोध में है, ईश्वर नाराज हो जाएगा। हद हो गई। एक आदमी एक्सरसाइज कर रहा है, शरीर को थोड़ा स्ट्रेचेबल बना रहा है, ईश्वर नाराज हो जाएगा, क्योंकि इसका बाइबल में कहीं उल्लेख नहीं है योग का। वो किसी फॉरेन चीज को एक्सेप्ट नहीं कर सकते। और वो हुआ, सारे चर्चों में योग अभ्यास बंद हो गया, नहीं कर सकते। तो पहली चीज, विज्ञान की विजय होती गई, धर्म की पराजय होती चली गई। इसलिए वो जो दुश्मनी की खाई थी अब दिखाई नहीं देती, सिर्फ दिखाई नहीं देती ऊपर ऊपर से, है ना। दूसरी चीज, एक बड़ा मनोवैज्ञानिक हुआ अब्राहम मैस्लो। आपने पूछा ना Osho के पूर्व कौन कौन सी घटनाएं घटी, तो तीन घटनाएं मैं विशेष रूप से कहना चाहूंगा। एक, विज्ञान की विजय हो गई, है ना, खूब 400 साल का संघर्ष मगर विजय हो गई। दूसरा, मनोविज्ञान और विशेषकर अब्राहम मैस्लो का वर्णन करना चाहूंगा। उसने हायरार्की ऑफ नीड्स, मनुष्य की आवश्यकताओं के तल की बात की है, एक सीढ़ी की तरह। वो समझने जैसी है।
क्योंकि उससे भी एक भूमिका बनी। उसने कहा कि मनुष्य की सबसे नीचे की जरूरत जो है बुनियादी, जिसको हम कहें रोजी रोटी कपड़ा मकान, है ना, फिजियोलॉजिकल नीड्स हैं। को भोजन चाहिए, कपड़ा चाहिए, मकान चाहिए, सेक्सुअल नीड है, परिवार चाहिए, ये बेसिक नीड है। ये पशुओं के भी हैं, पक्षियों की भी हैं, सबकी हैं। ये बेसिक नीड्स हैं, फिजियोलॉजिकल नीड्स, शारीरिक शरीरगत भौतिक आवश्यकताएं सबको समझ में आती है। इसके बाद आती है दूसरी जरूरत, सुरक्षा की जरूरत, सेफ्टी एंड सिक्योरिटी नीड। ये भी हम सबको समझ में आती है। हम सब अपने आप को बचना चाहते हैं, एक सर्वाइवल इंस्टिंक्ट हमारे भीतर है, जीवेषणा पशु पंछियों के अंदर भी है, पेड़ पौधों के अंदर भी है, सब बचना चाहते हैं, जीवन की रक्षा करना चाहते हैं। इसके ऊपर फिर आती हैं मन की जरूरतें। हमें उत्सुकता है जानने की, जिज्ञासा है ज्ञान की, शिक्षा की, हम जानकारी हासिल करना चाहते हैं, हम सब जगह जगह की बात पता लगाना चाहते हैं। ये मन की जरूरत है। यह पशु पंछियों के पास नहीं है। मन से मनुष्य शब्द बना है, ये मनुष्य की स्पेशलिटी है, जिज्ञासा। हम जानना चाहते हैं, चीजों को उघाड़ना चाहते हैं, पता लगाना चाहते हैं क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है, क्यों हो रहा है। हमें मनोरंजन चाहिए, हमें साहित्य चाहिए, हमें संगीत चाहिए, हमें पेंटिंग चाहिए। ये जरूरतें पशुओं की नहीं हैं। उन कहते हैं ना, भैंस के आगे बीन बजाओ, भैंस कड़ी पकड़ाए, भैंस को कोई मतलब नहीं, चाहे हरिप्रसाद चौरसिया ही बीन बजा रहे हों, भैंस गोबर करके आगे बढ़ जाएगी, उसको कुछ लेना देना नहीं है। लेकिन मनुष्य केवल रोजी रोटी से संतुष्ट नहीं हो सकता। अब समझना हायरार्की, जब हमारी पार्श्विक जरूरतें खत्म हो गई तब मानसिक जरूरतें शुरू होती हैं। जिस आदमी की रोटी की जरूरत पैदा नहीं हुई उसे ये सब नहीं सूझता। एक आदमी भीख मांग रहा है, आप उसको जाकर कहो कि ये लो महाकवि रविन्द्रनाथ टैगोर की गीतांजलि, जिस पे नोबेल प्राइज मिला था, बहुत अद्भुत कविता है, वो आपके मुंह पे दे मारेगा। तुम्हें शर्म नहीं आती, संकोच नहीं लगता? मेरे पास खाने को नहीं है, इस किताब को मैं खाऊंगा, क्या करूंगा? निश्चित रूप से रोजी रोटी हमारी बेसिक नीड है, लेकिन जब वो हो जाती है पूरी, तब हमको पता चलता है कि अभी हम संतुष्ट नहीं हुए। सेफ्टी सिक्योरिटी हो गई, फिर ज्ञान प्राप्त करना चाहते हैं, कलाएँ विकसित करना चाहते हैं। कोई आदमी गीत लिख रहा है, अब कोई पशु गीत नहीं लिखता, लेकिन आदमी है वो प्रोज से संतुष्ट नहीं होगा, पोएट्री चाहिए, सुंदर चित्र बनाएगा, अच्छे कपड़े चाहिए, डिजाइन चाहिए, वैरायटी चाहिए। एक प्रकार का भोजन आपको कितना ही अच्छा लगता हो, आप रोज रोज नहीं खा सकते। गाय मजे से घास चर रही है पूरी जिंदगी से, कभी कोई शिकायत नहीं करेगी, घास पर्याप्त है। आप नहीं चर सकते, कोई चीज नहीं चर सकते आप, अच्छी से अच्छी चीज चार दिन में आप नाराज हो जाओगे, हो चार दिनों का खाते खाते। चेंज चाहिए। ये चेंज किसकी जरूरत है? शरीर की जरूरत तो नहीं है, शरीर को पोषण तो मिल रहा था, ये मन की जरूरत है, उसको चेंज भी चाहिए, परिवर्तन चाहिए। तो मनुष्य मन है, और मैस्लो ने कहा कि मानसिक जरूरतें भी हमारी, फिर जब ये भी पूरी हो जाती हैं, इमोशनल नीड है फिर हमारी, हम जुड़ना चाहते हैं लोगों से, घर हो, गृहस्थी हो, परिवार हो, मित्र मंडली हो, फेसबुक फ्रेंड्स हो, व्हाट्सएप ग्रुप में शामिल हो जाएँ, रोटरी क्लब के मेंबर हो जाएँ, किसी संस्था के हिस्से हो जाएँ। हम जुड़ना चाहते हैं, हम अकेले एकांत में नहीं रह सकते, हमारी इमोशनल नीड्स हैं। We want to be part of a group, we want to belong to somebody, कोई हमारा हो, हम किसी के हों, ये हमारी एक गहरी जरूरत है। इसके बिना जीवन बिल्कुल रूखा सूखा हो जाएगा। तो मेंटल नीड्स, फिर इमोशनल नीड्स, इसको सामाजिक आवश्यकता मैस्लो ने कहा, सोशल नीड्स। जब ये भी पूरी हो जाती है उसके बाद भी संतोष नहीं होता। अब आता है अपने भीतर छिपी हुई जो हिडन टैलेंट है, प्रच्छन्न प्रतिभा है, उसके विकास की जरूरत है। हर व्यक्ति के अंदर कुछ विशेष प्रतिभा छिपी हुई है, और जब तक वो उसको साकार ना कर लेगा, अपने सपने को पूरा ना कर लेगा, वो तृप्त नहीं हो सकता। समझो कोई आदमी संगीतकार होने को पैदा हुआ है, उसके अंदर बचपन से ही पकड़ है सुर की, ताल की, उसको बड़ा रस है। अगर उसको जीवन में इसका मौका नहीं मिला, चाहे वो अन्य किसी क्षेत्र में कितना ही सफल हो जाए, उसको कभी भीतर से संतोष नहीं होगा। उसको हमेशा लगेगा कुछ आधा अधूरा रह गया, कुछ बात बनी नहीं, जिंदगी बेकार गई। बाहर से देखने में बड़ा सफल आदमी है, यश है, प्रतिष्ठा है, धन है, पैसा है, सब कुछ है उसके पास, भीतर ही भीतर कुछ अतृप्त है, वो संगीतकार विकसित नहीं हो पाया।
अनसेटिस्फैक्शन, डिसकंटेंटमेंट उसके भीतर रहेगा ही रहेगा। तो मैस्लो कहता है कि हमें अपनी छुपी हुई प्रतिभा खोजनी होगी, जिसका पता लगाना भी कठिन है। किसी किसी केस में तो स्पष्ट होता है, कभी-कभी तो बिल्कुल पता नहीं चलता। लेकिन जब तक वो चीज पूरी नहीं हो जाएगी, आपको हमेशा आधा अधूरापन लगता रहेगा, लगेगा कि जीवन निरर्थक है, जिंदगी बेकार जा रही है, हम ये क्या कर रहे हैं, कुछ मतलब समझ नहीं आता, मीनिंगलेसनेस की फीलिंग। कई लोग आते हैं, वो कहते हैं हमारे पास सब कुछ है, दुनिया जैसे सब कुछ मानती है वो सब हमारे पास है, लेकिन हम असंतुष्ट क्यों हैं, भीतर कुछ खाली खाली क्यों है? मैस्लो कहता है अपनी हिडन टैलेंट्स को उजागर करना होगा, इसमें साधना की जरूरत है। आपके भीतर संगीत की टैलेंट थी, लेकिन अगर एक 20-25 साल आप उस संगीत की साधना से नहीं गुजरेंगे तो खिलावट नहीं आएगी। It takes time and patience and lot of work. अपने आप जादू से नहीं हो जाएगा कुछ, ये करना पड़ेगा। इसको कहता है मैस्लो सेल्फ रियलाइजेशन। याद रखना, उसका वह अर्थ नहीं है जो अध्यात्म की भाषा में पूरब में हम करते हैं सेल्फ रियलाइजेशन का। सेल्फ रियलाइजेशन से उसका मतलब है अपनी पूरी प्रतिभा को वास्तविकता में परिणत करना। अब्राहम मैस्लो कहता है कि यहां तक जरूरतों का ये सोपान सीढ़ी मुझे दिखाई देती है, पिरामिड की तरह है ये, नीचे बहुत चौड़ा बेस है, जैसे जैसे ऊपर जाते हैं सकरा होता जाता है। मैस्लो कहता है लेकिन इसके ऊपर मुझे समझ में नहीं आता अब क्या, क्योंकि ऐसे भी लोग हैं जिन्होंने ये सब भी कर लिया पूरा, उनके जीवन में भी शांति नहीं है। वो भी नहीं कहते कि हमने आनंद जान लिया। मैस्लो ने उस सीढ़ी को ऊपर खाली छोड़ दिया कि अब मुझे नहीं पता इसके आगे क्या है, लेकिन एक बात पक्की, कुछ है जो आदमी को खींच रहा है। यहां पर अब Osho की बात समझ में आ सकती है, वह है आत्मज्ञान।
वह है ब्रह्म ज्ञान, वह है समाधि की अवस्था जो ध्यान से प्राप्त होती है। जब तक वो नहीं हो जाएगी तब तक बात नहीं बनेगी। खालीपन काटता ही रहेगा, वो कांटा गड़ता ही रहेगा कि कुछ कमी है, कुछ कमी है, समथिंग इज मिसिंग. आत्मा मिसिंग है, बाकी सब हो गया, आत्मा मिसिंग है। You are missing, you are not there. खूब अच्छा घर बना लिया, खूब अच्छी कार है, खूब अच्छा मोबाइल है, खूब अच्छी पत्नी है, खूब अच्छे पड़ोसी हैं, खूब अच्छा जॉब है, सबसे सिक्योरिटी है, everything is fine, you are not there. जिसके लिए सब इकट्ठा किया था उसका कुछ पता ही नहीं, तो उसका पता होना आत्मज्ञान कहलाता है। वह बुद्धत्व की अवस्था घटे तब पूरा बात हो सकेगी। तो Osho का समय आते आते ये दूसरी बात घट गई थी। यह समझ में आ गया कि भौतिकता और आध्यात्मिकता का जब मिलन हो पाएगा तो जाके पूरी बात बनेगी। तब कोई व्यक्ति तृप्त और संतुष्ट, कंटेंटमेंट का एहसास करेगा। काफी बातें आ चुकी थीं। Osho का जन्म हुआ 1931 में और उसके ठीक एक साल पहले 1930 में क्वांटम फिजिक्स की शुरुआत हुई, जो अपना आप में एक बहुत ही मिस्टीरियस चीज थी। आपने पूछा ना Osho के पहले ऐसा क्या-क्या हो चुका था कि Osho के भूमिका बन गई धर्म और विज्ञान के संगम की। ये एक भूमिका बनी। क्वांटम फिजिक्स ने ऐसी चीजें खोजी जो कि पुराने विज्ञान के सिद्धांतों के अगेंस्ट जाती थी और जिनको जस्टिफाई करना मुश्किल था और उनके लिए कोई शब्द नहीं थे, उसका गणित बिठाना मुश्किल था, लेकिन वो फैक्ट थी, हैं तो हैं, अब क्या करो, इनकार तो नहीं कर सकते। सामने हो रही है कोई चीज, आप कैसे मना करोगे कि नहीं है। ठीक है, हमारे कार्य कारण के सिद्धांत में फिट नहीं बैठ रही, तो हमारे कार्य कारण के सिद्धांत में कहीं भूल चूक होगी, इसको फिट बिठालना पड़ेगा। तो Osho के पहले रिलेटिविटी का प्रिंसिपल आ चुका, उसने पुराने विज्ञान के काफी चीजों को गलत साबित कर दिया। जिन चीजों को हम एब्सोल्यूट समझ रहे थे, अचानक वो रिलेटिव की कैटेगरी में आ गई। आइंस्टीन के पहले तक विज्ञान की खोज उन चीजों तक सीमित थी जो हम अपनी इंद्रियों से जान पाते हैं। ठीक है, जो उपकरण बनाए थे, गैलीलियन दूरबीन बनाई, मगर वो आंख का ही एक्सटेंशन था, थोड़ी दूर तक दिखाई देता था, थोड़ा ज्यादा दूर तक आंख थोड़ा देख पाती थी, दूरबीन ज्यादा देखने लगी। माइक्रोस्कोप बन गया, आंख जो सूक्ष्म चीज नहीं देख पाती थी माइक्रोस्कोप देखने लगा, वायरस और बैक्टीरिया का पता चल गया। रिलेटिविटी के प्रिंसिपल आने के बाद एक उलट पुलट हो गई।
चीजें सापेक्ष हैं और सापेक्ष चीजों का ऑब्जर्वेशन करके हमने जो सिद्धांत खोजे थे, वो सिद्धांत आइंस्टीन ने जो खोजा विराट ब्रह्मांड के बारे में, उस पे लागू नहीं होते थे। तो विज्ञान में एक अड़चन खड़ी हो रही थी। अब वहाँ से विभाजन करना पड़ा कि एक वो क्लासिकल फिजिक्स और एक रिलेटिविटी के बाद वाली फिजिक्स, और फिर 1930 में क्वांटम फिजिक्स। अब और मुसीबत हो गई। तो ये तीन फिजिक्स का जो विभाजन हुआ, इनको ऐसा समझना, वो जो क्लासिकल फिजिक्स थी, हम अपनी इंद्रियों से जो जिस जगत को जानते हैं उसका ऑब्जर्वेशन करते हैं, उनका निरीक्षण करके जो निकाला गया था वो क्लासिकल फिजिक्स में आता है। विराट ब्रह्मांड जो हमारी पकड़ के बाहर था, बहुत दूर था, जब उनकी ऑब्जर्वेशन की गई वहाँ कुछ और ही निकला, वो रिलेटिविटी में समा गया, उसको भी फार्मूला में ढाल दिया गया। और E is equal to M C square के साथ यह भी स्पष्ट हो गया कि वैज्ञानिक जो अपने आप को मटेरियलिस्ट कहते थे, उन्होंने ही सिद्ध कर दिया कि matter does not exist, only energy is. Energy और मैटर कन्वर्टेबल हैं। ई यानी एनर्जी, एम यानी मैटर मास, और सी प्रकाश की गति। पदार्थवादियों ने खोज लिया कि पदार्थ झूठ है, वास्तव में केवल ऊर्जा है, केवल शक्ति है। और क्वांटम फिजिक्स ने और विचित्र बात खोजी। तो एक था हमारा इंद्रियों से जाना जाने वाला जगत, वो क्लासिकल फिजिक्स हो गई। विराट ब्रह्मांड के नियम आइंस्टीन ने खोजे, वो रिलेटिविटी वाली फिजिक्स हो गई। अब सब एटॉमिक पार्टिकल्स, अत्यंत सूक्ष्म जगत, उसकी खोज की तो क्वांटम फिजिक्स का उदय हुआ। और इसमें जिन चीजों का पता चला वो बिल्कुल अविश्वसनीय और अकल्पनीय थी। और वो चीजें भारत के जो मिस्टिक्स हैं उनसे मैच खाती हैं, चीन के मिस्टिक्स से, जापान के जैन फकीरों से मैच खाती हैं। डॉक्टर कैप्रा स्वयं एक बड़े फिजिसिस्ट हैं, उनकी प्रसिद्ध किताब है the Tao of physics. Title ही बड़ा विचित्र है, कहाँ ताओ, लाओ सु, चुआंग सु, लिहतजू की ढाई हजार साल पुरानी धारणा अध्यात्म की, वो कह रहे हैं ताओ ऑफ फिजिक्स। और कैप्रा ने वो समानांतर बातें खोजी जो ईस्टर्न मिस्टिक्स और मॉडर्न क्वांटम फिजिसिस्ट की खोज में समानांतर हैं, जिसमें सामंजस्य है। तो एक तरफ तो ईसाई धर्म से छुटकारा हुआ, दूसरी तरफ वैज्ञानिकों की आँखें खुली पूरब के धर्मों की तरफ, और वे हैरान हुए कि उपनिषद के ऋषि जो कह रहे हैं, बुद्ध और महावीर जो कह रहे हैं, लाओत्सु, रिंझाई और बोकोजू जो कह रहे हैं, महर्षि पतंजलि जो कह रहे हैं, यह तो बिल्कुल तर्कसंगत है, इसमें कहीं कोई अंधविश्वास की बात नहीं है। कैपरा ने अद्भुत काम किया, parallels between eastern mystics and western physicist. तो Osho के आने के पहले ये तीन महत्वपूर्ण घटनाएँ घट चुकी थीं। अब Osho का आगमन समझना, Osho किसी एक फील्ड के नहीं थे। मनोवैज्ञानिक क्या करता है, वो अपने ही फील्ड में पूरी जिंदगी गुजार देता है, उसको अन्य चीजों का पता ही नहीं चलता। कोई फिजिसिस्ट है, वो फिजिक्स की खोज में लगा है, उसे बाकी की दुनिया की कोई खबर ही नहीं, समय ही नहीं है, एक ही काम इतना बड़ा है। इकोनॉमिस्ट है कार्ल मार्क्स, वो पूरी जिंदगी सिर्फ इकोनॉमी का ही अध्ययन करता रहा। Osho के पास एक विहंगम दृष्टि है, वो किसी एक चीज में लिमिटेड नहीं है, उन्होंने अपने किसी दायरे में सीमित नहीं किया। बड़ी छोटी उम्र से उन्होंने सारी किताबें जो भी अवेलेबल थी पढ़ना शुरू कर दी, विदाउट एनी बाउंड्री। ऐसे व्यक्ति दुनिया में कोई नहीं हुआ था। साहित्यकार साहित्य पढ़ते हैं, वो गणित नहीं पढ़ते, गणितज्ञ गणित पढ़ते हैं, वो कविता नहीं पढ़ते। Osho बहुआयामी व्यक्तित्व, उन्होंने जितना अध्ययन मनन किया आज तक शायद पृथ्वी पे किसी ने नहीं किया था। और उनके पास एक अद्भुत सूझ पैदा हुई, तो वहाँ से अध्यात्म और विज्ञान के बीच की जो खाई थी वो पटनी शुरू हो गई। और याद रखना, इसके पहले हम जिस जब धर्म शब्द का उपयोग कर रहे थे, हमारा तात्पर्य पश्चिम में प्रचलित धर्मों से था, और अब हम जो बात कर रहे हैं धर्म की, बेहतर हम उसको अध्यात्म कहें या Osho की शब्दावली बहुत अच्छी, धार्मिकता, रिलीजियसनेस not religions.
तो बुद्ध और महावीर, नानक और कबीर, उपनिषद के ऋषि, ताओवादी चीन के संत, जापान के झेन फकीर, इन सब की बातें भगवान शिव का विज्ञान भैरव तंत्र, महर्षि पतंजलि का योग शास्त्र, ये जो आध्यात्मिकता है इसका कोई विरोध विज्ञान से कहीं भी नहीं है, मैचिंग है। Osho ने जिस प्रकार से प्रस्तुत किया पूर्वी अध्यात्म को, ऐसा कभी नहीं किया गया था। Osho ने भगवत गीता पर जो प्रवचन माला दी वो उनकी सबसे लंबी प्रवचन माला है, सबसे लंबी प्रवचन माला। और गीता की ऐसी व्याख्या की जो वैज्ञानिक और मनोवैज्ञानिक है। इसके पहले गीता की हजारों टीकाएँ हुई हैं, लेकिन वे सब दार्शनिक हैं, फिलोसॉफिकल हैं, सिद्धांतों पर हैं। Osho ने जो बात कही वो अद्भुत थी, वो बिल्कुल साइंटिफिक, साइकोलॉजिकल। आज का मनुष्य जो भाषा समझता है उस ढंग से गीता को प्रकट किया। कोई सोच भी नहीं सकता था कि भगवान के कृष्णों के वचनों में ये भावार्थ छिपा है। निश्चित रूप से कोई भी वैज्ञानिक Osho की गीता दर्शन पढ़ेगा वो तो नाच उठेगा, वाह क्या बात है, पाँच हजार साल पहले ऐसी बात कही गई, अकल्पनीय। महावीर ने जो अनेकांतवाद की दृष्टि दी है वो बिल्कुल आइंस्टीन के सापेक्षवाद से मिलती जुलती है। महावीर ढाई हजार साल पहले बता गए थे बैक्टीरिया, वायरस और सूक्ष्म जीवाणुओं के बारे में कि हवा में भी कीटाणु हैं, पानी में भी कीटाणु हैं, गीली मिट्टी पर नहीं चलना, हिंसा हो जाएगी, पेड़ पौधों को वो रात में सो जाते हैं, फल मत तोड़ना, फल अपने आप गिर जाए तब खाना, कच्चा फल नहीं तोड़ना, वायलेंस हो जाएगी, पेड़ को तकलीफ होगी। वैज्ञानिकों को तो बीसवीं सदी के पहले शुरुआत में पता चला कि पेड़ पौधों में जान है। ये बात तो यहां ढाई हजार साल से पता है। बैक्टीरिया वायरस तो माइक्रोस्कोप बनने के बाद खोजे गए। ये महावीर को तो उस समय पता था कि पानी छान के पीना। जैन धर्म को पानी छान के पीने वाला धर्म कहा जाता है। अन्य लोग जो मजाक उड़ाते हैं ना, जैनी मतलब पानी छान के पीने वाले। अब तो पूरी दुनिया जैनी हो गई, सब घर घर में फिल्टर लगे, सब छना हुआ पानी पी रहे हैं। ताओ की धारणा, उपनिषद के ऋषियों की धारणा, अष्टावक्र के विचार, बुद्ध के विचार, महावीर के विचार, आश्चर्यगत रूप से ईश्वर से इनका कोई लेना देना नहीं।
भगवान बुद्ध पर Osho ने जो प्रवचन माला दी उसका नामकरण किया है एस धम्मो सनातनो। यह सनातन धम्म। धम्म का मतलब यहाँ नियम होता है, धर्म नहीं होता, याद रखना। ताओ का मतलब है नियम। ताओ किसी ईश्वर को नहीं मानता। नियम, जीवन का नियम समझो और समझ के अनुसार जियो, बात खत्म। बुद्ध कहते हैं धम्म। धम्म का मतलब है नियम, the law. Buddha नास्तिक हैं, उतने ही नास्तिक जितना बर्ट्रेंड रसेल, लेकिन बर्ट्रेंड रसेल से आगे गए हैं। बर्ट्रेंड रसेल के जीवन में कोई शांति नहीं है, कोई आनंद नहीं है। फ्रेडरिक नीत्शे जिसने घोषणा की थी ईश्वर मर गया है, वो पागल होकर मरा। बुद्ध ने परमानंद को जाना है, परम शांति को जाना है, ये उनसे और आगे गए हैं। ईश्वर को तो इनकार किया है, लेकिन उस आनंद की अवस्था को स्वीकार किया है। वह प्रत्येक के भीतर संभव है। महावीर ईश्वर को इनकार करते हैं। पतंजलि ने योग शास्त्र में सिर्फ एक जगह नाम लिया है ईश्वर का, वो भी इस प्रकार से उसमें भी शब्द जोड़ा है, you can also use God. मुख्य बात तो ध्यान है, योग है, दृष्टाभाव है। इन कुछ लोग हैं वो नहीं मानते, तो ठीक है चलो ईश्वर की धारणा को मान के दृष्टाभाव साधो, असली बात तो दृष्टाभाव है। सिर्फ एक जगह उल्लेख, उसके साथ अपि संस्कृत में जुड़ा हुआ, अपि मतलब भी, कि ईश्वर की धारणा का भी उपयोग किया जा सकता है। It's not necessary, अगर तुम जिद करते हो तो ठीक है, इसका भी उपयोग कर सकते हो, जरूरत तो कुछ, कुछ नहीं है। जैसे लाप्लास ने मना कर दिया था नेपोलियन को कि कोई जरूरत ही नहीं है, पतंजलि ने बड़े सभ्य तरीके से इनकार कर दिया। बुद्ध महावीर ने तो स्पष्ट रूप से इनकार कर दिया। इनका धम्म अलग है, ये नियम की बात कर रहे हैं, जीवन का नियम, चेतना का नियम। बुद्ध की दृष्टि मनोवैज्ञानिक दृष्टि है। ये मनोविज्ञान जो सवा सौ साल पैदा हुआ है, ये तो बहुत बचकाना है अभी। बुद्ध और महावीर जो दे गए हैं वो बहुत गहरी मनोविज्ञान की बातें बता गए हैं। तो पीएलआर तो अभी डेवलप हुआ है पश्चिम में, बुद्ध महावीर तो ढाई हजार साल पहले पिछले जन्मों की स्मृति का पूरा साइंस दे गए हैं, कैसे जाना उसमें। यही नहीं, आगे के जन्मों का भी इंतजाम करना, वो उसकी विधि बता गए हैं। बारदो के प्रयोग तिब्बती बौद्धों ने डेवलप किए। तो आधुनिक मनोविज्ञान तो अभी बहुत चाइल्डिश है इनके सामने। निश्चित रूप से इनमें कोई विरोध आपस में नहीं है, मैचिंग बात बैठ रही है। तो ये भूमिकाएँ Osho के आने के पहले बन गई थी। चलिए नेक्स्ट।
ओश, Osho ने किस प्रकार असली नकली धर्म के भेद को स्पष्ट किया? धर्म क्या है और धर्म क्या नहीं है?
Osho को बड़ी क्रांतिकारी बातें करनी पड़ी, अपनी जान जोखिम में डाल के, जब उन्होंने बताया कि धर्म क्या नहीं है। धर्म क्या है ये तो लोग आसानी से सुन लेते हैं, लेकिन धर्म क्या नहीं है ये बताना भी जरूरी है, नहीं तो आप व्यर्थ में उलझे रहोगे। तो Osho ने बताया, त्याग करना, तपस्या करना, अपने आप को सताना, ये आत्मपीड़क चित्त के लक्षण हैं, ये मनोविकृति है। त्यागी और तपस्वी कोई स्वस्थ व्यक्ति नहीं है, ही is mentally sick. कहीं कोई इमोशनल घाव है इसको, ये छोड़ के भाग रहा है, कुछ कायरता है, भय है। तपस्वी आदमी जो अपने आप को सता रहा है, ये कोई अच्छा सज्जन पुरुष नहीं है, ये दुष्ट है। अगर दूसरे को सताना हिंसा है तो खुद को सताना भी हिंसा है। कोई परपीड़क है, कोई आत्मपीड़क है, तो एक ही कैटेगरी के, पीड़ा देने में इनको मजा आता है। ये मानसिक रोगी हैं, इनका इलाज होना चाहिए, पूजा नहीं। ईश्वर के बारे में ऑलरेडी बात हो चुकी है, Osho ने उसको विस्थापित कर दिया। भगवान की जगह उन्होंने भगवत्ता शब्द का उपयोग किया। Godliness, the whole existence is divine, life is divine, reverence for life, जीवन का सम्मान करो, इसके अलावा और कोई प्रभु कहीं नहीं है। जीवन का सम्मान, पूजा पाठ, ग्रंथों का चिंतन मनन, और फिर उसमें बकवास और वाद विवाद और सिद्धांत इत्यादि, इन सब की कोई जरूरत ही नहीं है। ये धर्म नहीं है। दान देना धर्म नहीं है, त्याग तपस्या धर्म नहीं है, ग्रंथ अध्ययन धर्म नहीं है, वाद विवाद करना सिद्धांतों पर धर्म नहीं है, तीर्थ यात्रा और मंदिर मस्जिद जाना धर्म नहीं है। भगवान कहीं कैद नहीं है एक खास बिल्डिंग में, एक खास स्थान में कि ये तीर्थ स्थान है, बाकी जगह फिर कौन है? अगर वह है तो सर्वत्र है। तो क्या क्या धर्म नहीं है? जब Osho ने ये बातें कही तो लोगों को बहुत चोट लगी, क्योंकि उनकी हजारों साल की परंपरा के विरोध में बातें चली गईं। फिर Osho ने बताया धर्म क्या है। मुख्य रूप से दो बातें, भावना का परिष्कार, शुद्धिकरण और चेतना का ऊर्ध्वगमन। कुल दो छोटी सी बातों में सारी बात समा गई। प्रेम और होश। हमारे भीतर प्रेम है लेकिन उसमें बहुत अशुद्धियाँ मिली हुई हैं, उसको शुद्ध करना होगा। और हमारी जो चेतना है वो धूमिल धूमिल सी है, धुंधली धुंधली, उसको जरा प्रखर उज्जवल करना होगा। बस इतनी सी बात है।
तो Osho ने एकदम सारांश कर दिया, असली धर्म चेतना का ऊर्ध्वगमन और भावनाओं का शुद्धिकरण, इन दो बातों में समा जाता है। संक्षेप में Osho कहते हैं, अध्यात्म के पक्षी के दो पंख हैं, होश और प्रेम, इनको साध लो, बात हो गई। तो धर्म की जगह धार्मिकता, भगवान की जगह भगवत्ता, और अन्य सब क्रियाकांडों, अंधविश्वासों, मूर्ताओं से छुटकारा दिला के सिर्फ दो छोटी छोटी सी चीजें जो प्रत्येक व्यक्ति साध सकता है। तो Osho ने इस प्रकार स्पष्ट किया क्या धर्म है और क्या नहीं है।
प्रथम वैज्ञानिक ऋषि सद्गुरु Osho ने अध्यात्म और विज्ञान के सुखद संयोग की बुनियाद किस तर्क सारणी पर रखी?
यह भी बहुत महत्वपूर्ण सवाल है, कौन सा बेस है। Osho ने स्वयं कई बार इसका जिक्र किया है कि विज्ञान ने खोज लिया कि पदार्थ नहीं है, केवल ऊर्जा है, चाहे तुम इलेक्ट्रिसिटी कह लो, शक्ति कह लो, या जो भी नाम दो। ध्यानियों ने खोजा था अपने भीतर डूबकर कि चेतना है और वह चेतना ओंकारमय है, ध्वनि से निर्मित है। अब यहां पर दो बातें आ गई। विज्ञान कह रहा है सब कुछ ऊर्जा से निर्मित है, ध्यानी कह रहा है सब कुछ ध्वनि से निर्मित है। यह बेस बन गया। Osho कह रहे हैं क्या ऐसा हम नहीं देख सकते कि वो एक ही चीज है, कोई समथिंग एक्स, समथिंग अननोन। एक तरफ से देखो तो ध्वनि जैसी सुनाई देती है, दूसरी तरफ से देखो तो ऊर्जा जैसी दिखाई देती है। Something that unknown, that divine. अपने भीतर डूबो तो एक संगीत सुनाई देता है, तो हमको लगता है कि सब कुछ उसी संगीत से निर्मित है। वैज्ञानिक बाहर बाहर से खोज करता है, वो पाता है कि ऊर्जा है, और ऊर्जा और संगीत कन्वर्टेबल। अब देखिए, मैं माइक से बोल रहा हूं, मेरे वोकल कार्ड से कंपन हुए पैदा, उस कंपन में ये इसके अंदर जो मेम्ब्रेन है वो कंपित हुई, उससे बिजली पैदा हुई, वो बिजली चली गई तार से साउंड सिस्टम में, वहां से एम्पलीफाई होके वो स्पीकर में चली गई, फिर उस बिजली से फिर ध्वनि पैदा हो गई, आपको जोर से सुनाई दे रहा है। तो ध्वनि यहां पर ऊर्जा में बदली और स्पीकर में ऊर्जा ध्वनि में बदली। तो कहीं कोई एक चीज है जिसको हम नाम नहीं दे रहे, एक्स, समथिंग अननोन, वो ध्वनि भी हो सकती है, वो ऊर्जा भी हो सकती है। ये बल्ब जल रहे हैं, वही ऊर्जा प्रकाश बन गई। पंखा चल रहा है, वही ऊर्जा मैकेनिकल फोर्स बन गई, हवा को चला रही है। एयर कंडीशनर में वही इलेक्ट्रिसिटी ठंडक पैदा कर रही है, गीजर में वही इलेक्ट्रिसिटी गर्मी पैदा कर रही है। वो ऊर्जा तो एक ही है, उसके प्रकट होने के विविध रूप हैं, तो ध्वनि भी वही है।
तो Osho ने कहा कि ध्यानी और विज्ञानी उस एक ही तत्व को जान रहे हैं, वह परम सत्य, the ultimate truth is one. तो नानक कहेंगे एक ओंकार सतनाम, वह ओंकार स्वरूप है। वैज्ञानिक कहेगा कि वह ऊर्जा स्वरूप है। इसमें कोई द्वंद्व नहीं है, इसमें कोई झगड़ा नहीं है। तो हम एक कॉमन बेस पे पहुंच गए जहां ध्यानी और विज्ञानी मिलते हैं, और यही वह पॉइंट बनता है जहां पर अध्यात्म और विज्ञान का संगम होता है।
क्या Osho की ध्यान विधियों में मनोविज्ञान, सम्मोहन एवं प्राचीन ध्यान पद्धतियों का समन्वित प्रयोग है?
बिल्कुल ठीक बात आपने कही। Osho की ध्यान विधियों में मनोविज्ञान का प्रयोग है, साइकोथेरेपी का प्रयोग है, जो दमन है उसका विसर्जन करने पे जोर है। तो कैथार्सिस की बहुत सारी विधियां Osho ने बताई, मैं कुछ नाम गिन दे रहा हूं। डायनेमिक Meditation, देववाणी ध्यान, जिब्रिश ध्यान, कुंडलिनी ध्यान, no mind meditation, born again meditation, mystic rose meditation, भांति भांति से ये साइकोथेरेपी हैं। अब पश्चिम की साइकोथेरेपी और इसमें एक भेद है। पश्चिम की साइकोथेरेपी में वो जो पेशेंट है वो साइकोलॉजिस्ट पर डिपेंडेंट हो जाता है, सालों साल महंगी चिकित्सा चलती है। Osho ने उस चीज को बहुत शार्ट कर दिया और हमको इंडिपेंडेंट कर दिया। आप अपने घर में सक्रिय ध्यान कर सकते हैं, एक बार विधि सीख ली, बात खत्म। आप किसी के ऊपर निर्भर नहीं हैं, आप स्वतंत्र हैं। तो साइकोथेरेपी आ गई, लेकिन बहुत बड़े रेवोल्यूशन के साथ आई। व्यक्ति की स्वतंत्रता का सम्मान है, उसको गुलाम नहीं बनाया जा रहा। पश्चिम में जैसे पादरियों के गुलाम थे पहले लोग, अब वैसे साइकोथेरेपिस्ट के गुलाम हो गए। एक नई दास्ता शुरू हो गई है। तो Osho ने मनोविज्ञान का प्रयोग किया। दूसरा आपने पूछा हिप्नोसिस, यस, Osho ने हिप्नोटिक सजेशंस का उपयोग किया। वे स्वयं जब ध्यान शिविर लेते थे उसमें वे सुझाव देते थे, भाव करो कि शरीर शिथिल हो रहा है। ये एक सकारात्मक धारणा है, एक अफर्मेशन। फिर कहते थे भाव करो कि सांस धीमी हो रही है, और आप भाव करेंगे सांस धीमी होने लगेगी, सेल्फ सजेशन बन जाएगा ये। और तीसरा भाव कि मन शांत हो रहा है। हमको पता नहीं था हमारे ही भाव से वह तनावग्रस्त था, हम भाव करेंगे तो वो शांत हो जाएगा। अब यहां से भेद शुरू होता है। तीसरी बात अब आती है प्राचीन ध्यान की पद्धति। तो पहले मनोविज्ञान का प्रयोग किया कैथार्सिस के द्वारा, रेचन के द्वारा, अब दूसरा हिप्नोसिस के द्वारा रिलैक्सेशन में ले गए।
अब यहाँ से एक ऐसी स्थिति आती है कि हिप्नोटिस्ट उसको गहरी नींद में ले जाता है और Osho यहाँ से हमको सुपर कॉन्शियसनेस में ले जाते हैं। हिप्नोटिस्ट सब कॉन्शियस में ले जाता है। लेकिन एक कॉमन पाथ है जहाँ रिलैक्सेशन तक हम पहुँचते हैं। तो Osho में इन तीनों चीजों का जोड़ है, आधुनिक मनोविज्ञान का, हिप्नोथेरेपी का और प्राचीन ध्यान की पद्धतियों का, जिनका सार सूत्र Osho ने बताया साक्षी भाव है। क्योंकि प्राचीन पद्धतियाँ बहुत थीं और बड़ा कंफ्यूजन था, ये विधि कुछ कहती, वो विधि कुछ कहती, यहाँ कुछ वहाँ कुछ, योग कुछ है, तंत्र कुछ है, भक्ति कुछ और है, ज्ञान योगी कुछ और कह रहे हैं, कर्म योगी कुछ और कह रहे हैं, किसकी माने किसकी ना माने। Osho ने सिंप्लीफाइड कर दिया, किसी भी चीज के संग तुम साक्षी भाव को जोड़ दो, वो ध्यान हो जाएगा। किसी भी चीज के संग तुम चाय पी रहे हो, साक्षी भाव से चाय पियो, ध्यान हो जाएगा। तुम चल रहे हो, साक्षी भाव से चलो, ध्यान हो जाएगा। बैठे थे कुछ नहीं कर रहे थे, सांस चल रही थी, तुम साक्षी भाव से देख लो, ध्यान हो गया। इतना सिंप्लीफाइड कर दिया कि अब कोई विशेष चीज नहीं है जो आपको अलग से समय देके करनी है। कहीं भी कभी भी कोई भी कर सकता है। तो Osho की ध्यान विधियों में इन तीनों चीजों का समन्वय है, मनोविज्ञान का, हिप्नोसिस का और प्राचीन आध्यात्मिक ध्यान पद्धतियों का।
क्या कारण है कि विज्ञान सृजन की जगह विध्वंस का साधन बन गया? इससे कैसे बच सकते हैं?
खतरनाक सवाल आप पूछती जा रही एक के बाद एक। समझना, जब विज्ञान जन्म रहा था उस समय सबसे बड़ी सत्ता किस किस की थी? तीन सत्ताएँ होती हैं दुनिया में। एक धर्मगुरुओं की ताकत है, करोड़ों उनके फॉलोअर हैं, वो जो कह दें वो सब कर तैयार हो जाते हैं, उनकी बड़ी ताकत है। दूसरी ताकत राजा महाराजाओं की, राजनेताओं की, सरकारों की है। और तीसरी ताकत पूंजीपतियों की है, अमीरों की है। विज्ञान के जन्म के साथ ही धर्म से दुश्मनी हो गई तो उनसे तो कोई सपोर्ट मिल ही नहीं सकता था, आउट ऑफ क्वेश्चन। अब बचे कौन? धनवान और पदवान। बीसवीं सदी आते आते राजा महाराजाओं के दिन चले गए, प्रजातंत्र के दिन आ गए, साम्यवाद के दिन आ गए, सरकारें आ गई। और विज्ञान विकसित होते होते ऐसी जगह पहुँच गया कि उसकी खोजबीन बहुत जटिल, कॉम्प्लिकेटेड और महँगी हो गई। गए वो दिन जब वो साइकिल वाले ने हवाई जहाज बना ली थी। अब मंगल ग्रह पे भेजने के लिए यान बनाने हैं तो एक आदमी अपने निजी खर्चे पे नहीं बना सकता।
बहुत बड़ा ग्रुप चाहिए साइंटिस्ट का, बहुत सारे लोग चाहिए, प्रतिभाशाली, बड़ी व्यवस्था चाहिए, अरबों अरबों डॉलर का इंतजाम चाहिए, तो किसी के ऊपर निर्भर होना होगा। अब जिस पर निर्भर हो गए वो आपको गुलाम बना लेगा। अगर पूंजीपति आपके लिए धन खर्च करेगा तो वो कहेगा फिर आप हमारे लिए काम करो, हम बताएंगे वो करना पड़ेगा। अब मैंने उदाहरण दिया, कोई इंटरनेशनल कंपनी ने डायबिटीज की वो दवाई लॉन्च कर दी जिसको पता था कि कैंसर होगा, क्योंकि मालिक जो है वो चाहता है कि दवाई बिके, उस बात को छुपा लो कि कैंसर होता है, किसको पता चलने वाला है। कैंसर तो ऐसे ही होता रहता है किसी किसी को। वैज्ञानिक को मानना पड़ती है उसकी बात, क्योंकि उसकी वो नौकर है उसका, वो सैलरी देता है, वो विद्रोह नहीं कर सकता। या सरकार का गुलाम बनना पड़ेगा, और सरकार चाहती है हथियार बनाओ, अस्त्र शस्त्र बनाओ, युद्ध करेंगे। आइंस्टीन ने ही परमाणु बम बनाने की पूरी भूमिका तैयार की थी, उसके कहने पर ही सरकार ने फंडिंग कर दी पूरी की जितना पैसा लेना हो ले लो, परमाणु बम बनाओ। और जब सेकेंड वर्ल्ड वार का समय आया और आइंस्टीन ने देखा कि अब युद्ध खत्म ही होने वाला है, तो उसने विनती की, लेटर लिखा प्रेसिडेंट को कि युद्ध खत्म होने की कगार पर है, कृपया परमाणु बम का प्रयोग ना किया जाए। अब कौन सुनता है, आइंस्टीन जाए भाड़ में, उससे बम बनवाना था, बनवा लिया। और अमेरिकी सरकार ने ये देख के कि कहीं युद्ध खत्म ही ना हो जाए, उसके पहले ही हिरोशिमा और नागासाकी पे बम वर्षा कर दी, ताकि देखें तो कितनी ताकत है इसमें। सिर्फ देखने के लिए दो लाख आदमियों की जान ले ली। राजनीतिज्ञों को कोई मतलब ही नहीं, उनको तो अपनी ताकत बढ़ानी है, अपना झंडा फहराना है। तो वैज्ञानिक उनका गुलाम हो गया। आइंस्टीन को जिंदगी भर पछतावा रहा, एक गिल्ट फीलिंग, अपराध बोध रहा कि मेरी वजह से सेकेंड वर्ल्ड वार में ये दुर्गति हुई। जब बम बनवाना था सरकार ने तो बिल्कुल सिर आंखों पर उठा लिया, और जब वो कह रहा कि मत फोड़ो, जरूरत नहीं है, युद्ध खत्म होने ही वाला दस पंद्रह दिनों में, आप कौन सुनता उसकी। तो समझना किस प्रकार के चंगुल में फंस गए, अमीरों के और सरकारों के गुलाम हो गए हैं। इस चंगुल से कैसे निकाला जाए? दुनिया के सबसे ज्यादा प्रतिभाशाली लोग सबसे कम प्रतिभाशाली लोगों के नौकर हैं। ये बड़ी दुर्भाग्यपूर्ण दुर्घटना है। Osho ने इसका उपाय बताया वैज्ञानिकों की एक इंटरनेशनल अकादमी होनी चाहिए, the world academy of science art and consciousness. उसमें विज्ञानी हो, ध्यानी हो और कलाकार हो, सृजनशील लोग हों, और ये मिलकर तय करें कि हमको किस दिशा में खोजबीन करनी है, क्या बनाना है, क्या नहीं बनाना है। तब जाके जगत के कल्याण की दिशा में काम हो सकेगा, नहीं तो कभी नहीं होगा। जिस आदमी की प्लास्टिक की इंडस्ट्री है, अरबों डॉलर की फैक्ट्रियाँ लगी हुई हैं, आप कितने कहते रहो कि प्लास्टिक से पॉल्यूशन हो रहा है, ये नुकसान हो रहा, वो नुकसान हो रहा, वो बंद करेगा ही नहीं। और वैज्ञानिकों को उसके अंडर काम करना पड़ेगा क्योंकि वो सैलरी देता है। एक से एक खतरनाक चीजें बनती चली जाती हैं, चाहे ग्लोबल वार्मिंग हो चाहे कुछ हो, रोक नहीं सकते आप उसको, क्योंकि पूंजीपतियों की इन्वेस्टमेंट उसमें है, उनको तो मुनाफा कमाना है अपना। राजनीतिज्ञों को कोई मतलब नहीं, उनको तो युद्ध करवाना है, आतंक फैलाना है, डराना धमकाना है सबको। Osho ने कहा वर्ल्ड एकेडमी हो, उसका खर्चा पूरी मनुष्य जाति उठाए। जैसे हम अपने देश की सरकार को टैक्स देते हैं तो टैक्स का एक हिस्सा उस एकेडमी को दिया जाए, पूरे दुनिया के सभी लोग छोटा-छोटा अमाउंट उनको दें ताकि उनका खर्चा चल सके। तब वो इंडिपेंडेंट होंगे और तब प्रतिभाशाली लोग कुछ ऐसा काम करेंगे जिससे दुनिया की भलाई होगी, अन्यथा नहीं हो सकती। तो विज्ञान एक उपकरण बन गया है राजनेताओं के हाथ का। कहावत है ना, बंदर के हाथ में तलवार दे दो, फिर वो दूसरे का भी नुकसान करेगा और अपना भी कर लेगा। और वही होने जा रहा है। हम एक तृतीय विश्व युद्ध की कगार पे खड़े हैं, एक ग्लोबल सोसाइटी वो होने ही वाला है अगर Osho की बात नहीं सुनी गई। तो Osho ने समस्या भी बताई कि कैसे समस्या पैदा हुई और उसका समाधान भी बताया। एक वर्ल्ड एकेडमी के द्वारा समाधान हो सकता है।
Osho ने आध्यात्मिकता और वैज्ञानिकता का संगम स्थापित किया। संसार और संन्यास का जोड़ कैसे बैठाया?
इसको आखिरी प्रश्न समझें, काफी समय हो गया। <laughs> Osho ने एक नव संन्यास की शुरुआत की सन 1970 में, क्योंकि उन्होंने देखा कि गृहस्थ रहते हुए भी साधना की जा सकती है। गृहस्थ और संन्यास्त का एक नया कॉम्बिनेशन, आदमी अपनी आजीविका भी कमाए, क्योंकि Osho के पहले ऐसी घटना हो गई थी, थाईलैंड में सरकार ने कानून बना दिया था कि कोई व्यक्ति लामा बौद्ध भिक्षु नहीं बन सकता, उसके लिए लाइसेंस लेना पड़ेगा, परमिट लेना पड़ेगा। हद हो गई, आध्यात्मिक साधना करने के लिए सरकार से जाके परमिट लेना पड़ेगा, फिर वहाँ घूसखोरी होगी, रिश्वतखोरी होगी, बेईमानी होगी, भाई भतीजावाद होगा।
रूस में और चीन में जहाँ साम्यवाद आया वहाँ सब संन्यास खत्म हो गया। चीन में बड़ी गिनती थी बौद्ध भिक्षुओं की, सारे बौद्ध मठ कम्युनिस्ट पार्टी के दफ्तर हो गए। तिब्बत अध्यात्म की दिशा में बहुत आगे बढ़ चुका देश नेस्त नाबूद कर दिया गया। हजारों साल की परंपरा मट्टी में मिला दी। ऐसे समय में जरूरी था कि संन्यासी दूसरों पर निर्भर ना हो, वह इंडिपेंडेंट हो सके। वो भिक्षाटन करने वाला संन्यासी नहीं चलेगा। थाईलैंड में समस्या क्यों आई? क्योंकि वहाँ इतने ज्यादा भिक्षु थे, करीब करीब पुरुष जनसंख्या का 25% लोग भिक्षु हैं। उनका लालन पालन, उनके रहने की व्यवस्था, उनके इलाज का इंतजाम, उनके लिए कपड़े लत्ते बाकी के लोग ही करते ना आखिर। तो वो लोग तो नाराज होंगे कि हम कब तक करें, कितना करें। आज नहीं कल दुनिया से सन्यास का यह फूल विदा होने वाला है। ये भीख मांगने वाला संन्यासी नहीं चल सकता। Osho ने आध्यात्मिकता और संसार का एक सम, नया समन्वय स्थापित किया। नव संन्यास दीक्षा देनी शुरू की कि तुम अपने घर में रहो, जो काम करते हो वही काम करो, अपने आजीविका कमाओ, परिवार का पालन पोषण करो और सब उत्तरदायित्वों को निभाते हुए एक घंटा कम से कम आध्यात्मिक साधना में लगाओ। ज्यादा नहीं मांग रहे। Osho का मैं आपसे कुछ नहीं छीन रहा हूँ, ना आपसे त्याग करने को कह रहा, ना तपस्या करने को कह रहा, ना घर परिवार छोड़ने को कह रहा, ना दान देने को कह रहा, कुछ नहीं कह रहा। मैं आपको कुछ दे रहा हूँ, समथिंग एडिशनल। आप जहाँ हो जैसे हो वैसे ही रहो। एक घंटा शांत होके, सजग होके चुपचाप बैठ जाओ। तो Osho ने संसार और संन्यास का एक अद्भुत समन्वय स्थापित किया, जो हमारे लिए महासौभाग्य की घटना है और भविष्य में केवल इसी प्रकार का संन्यास बच सकता है। गृहस्थ और संन्यास्त का कॉम्बिनेशन। तो रश्मि जी, मैं समझता हूँ काफी समय हो गया, आज की चर्चा को यहीं समाप्त करते हैं।
Thank you Swami ji, बहुत सुंदर उत्तर दिया आपने।
डॉक्टर रंजन जी और ज्योति जी, आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद, बहुत बहुत प्रणाम आपको स्वामी जी। आ, आपका जो ज्ञान होता है हमेशा कुछ ना कुछ हमें नया देता है। कैसे साइंस और स्पिरिचुअलिटी का दुश्मनी शुरू हुआ और कैसे दोस्ती को बढ़ सकते हैं। मैं इसी को इस तरह से देखता हूँ that Osho created a new world order.
in which we are living right now. So thing is only that we should know that uh, what's happening, what are the dangers and uh, how they can be mitigated. उनसे हम बच कैसे सकते हैं। हर एक इंसान की ये डायरेक्शन चाहिए, हर एक इंसान को ये बोध चाहिए कि हम किस डायरेक्शन में जा रहे हैं और क्या डायरेक्शन हमें इस जगह से अ, अपनानी चाहिए। तो वो Osho था, Osho जो थे वो एक वाटरशेड थे अ, जिन्होंने हमें सबको एक नई डायरेक्शन दी। और आज के सेशन का जो नाम था वो भी यही था, the pioneer spiritual scientist Osho. तो Osho से पहले और Osho के बाद हम दोनों युग को एक डिफरेंशिएशन कर सकते हैं, वर्ल्ड जिस तरह से जा रहा है और Osho ने जो नए वर्ल्ड ऑर्डर को डायरेक्शन दी है, और ज्यादा से ज्यादा लोगों तक ये बात पहुँच सके और अपने आप पहुंचेगी, मैं ये मानता हूँ। ऐसा नहीं कि किस चीज की जरूरत है। और आपने जिस तरह से इस बात को समझाया बताया वो बहुत ही साइंटिफिक थी, बहुत ही आ, एक समझने और उसको आत्ममंथन करने की जरूरत है। आपका आ, स्वामी जी बहुत बहुत धन्यवाद। आप हमेशा हमें अपने प्रवचनों के साथ में हमें आशीर्वाद देते रहते हैं और आगे भी देते रहेंगे। और हमारे सभी मित्रों के मित्रों का बहुत धन्यवाद जो चार सालों से हमारे साथ जुड़े हुए हैं और हर संडे हम लोग इसी तरह की वार्तालाप करते रहते हैं स्पिरिचुअल डॉक्टर और HolisticHealth के ऊपर। बहुत बहुत शुक्रिया स्वामी, धन्यवाद।
विदाई लेने के पहले एक छोटा सा सूचना देना चाहूँगा। जो मित्र Osho फ्रेग्रेंस से जुड़ना चाहते हैं उनके लिए मेरा फ़ोन नंबर जिस पे आप व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं। मैं फ़ोन सुनता नहीं हूँ लेकिन मैसेज पढ़ता हूँ, तो कृपया फ़ोन नहीं करिएगा, लेकिन मेरा नंबर नोट कर सकते हैं, seven zero two seven three two seven three seven two. Hindi में बोल दे रहा हूँ, उसमें थोड़ी तुक भी है कविता जैसी। सत्तर दो सौ तिहत्तर दो सौ तिहत्तर बहत्तर। आप मुझे मैसेज भेज सकते हैं और Osho से संबंधित कोई भी जानकारी, कोई भी उनकी किताब, उनकी audio, video, photo, meditation music, जो कुछ भी आपको चाहिए सब कुछ निशुल्क उपलब्ध है। आप मुझे संदेश करिए, मैं आपको तुरंत उसके लिए लिंक भेज दूँगा। बहुत बहुत धन्यवाद। जय Osho.